हेलो वाट्सअप गाईज मैं इस पुर्वाद बादु थापा और आप देखेए गाईज आज जो यह वीडियो बनाने जारूं यह यूटूब में सबसे बेस्ट वीडियो होने वाला क्यूंकि मैं कम्प्लीट एस्टेमल एक डीप एक्स्क्राइशन के साथ आपको समझाने वाला सिर्फ इतना ही निए गाईज इस वीडियो को और स्पेशल करने के लिए मैं आप लोगे के लिए लेकिया 20-minute challenge जहां पर हम यह देखेंगे कि once HTML and CSS कंप्रीट हो जाता है then क्या then उसके बाद 20-minute challenge होगा जहां पर मैं आपको दिखांगा कि जो अभी आपने पड़ा HTML and CSS उसकी मदद से आप एक website कैसे बना सकते हो ठीकर उस website में देखेंगे लोगों कैसे बनाना है website के background images को कैसे edit कर सकते हो Google fonts को कैसे add कर सकते हो and बहुत कुछ देखने मिलेगा सिर्फ आज इस एक वीडियो में ठीक है गाइस तो मैं आपको इस वीडियो का फ्लो बताने जारो आज इस वीडियो में सबसे पहले हम देखेंगे complete HTML जी हां गाइस तो सबसे पहले हम complete HTML देखेंगे and once HTML complete हो जाता है इस वीडियो को प्लीज आप एंड तक देखें आपको बहुत मज़ा आने वाला ओल्राइट गाइस तो आप देख सकते हैं मैं अपने computer screen पे आ चुका हूँ आज हम देखने वाले complete HTML and CSS in one video in Hindi तो देखें लिकिन सबसे पहले हम क्या करने वाले हम देखेंगे complete HTML in one video तो देखें गाइस तो देखें गाइस तो देखें गाइस एस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आज हम complete HTML में क्या कर देखने वाले है तो सब से बहुत हम देखेंगे what is HTML then headings paragraphs we have text formatting styles comments links images tables list and last we have HTML forms and then guys हम last में देखेंगे introduction to CSS एक बार हमारा यह HTML जैसी complete हो जाता है and then हम complete CSS देखेंगे ठीक है तो देखेंगे सबसे बहले what is HTML so guys क्या होता है HTML देखेंगे HTML is the standard markup language for creating web pages आज के टाइम में guys अगर आपको एक website develop करना है या website create करना तो सबसे जो minimum कम से कम requirement है वह आपका HTML है second आपका CSS है third one is JavaScript तो HTML and CSS is the core fundamental होना ही चाहिए must है एक दम ठीक है and then अब बहुत लोग पुछते what is HTML हमने यह बता दिया but what is the full form of HTML तो guys HTML stands for hypertext markup language यह simple सा आपको याद रखना है यह एक marks के लिए हर बार आता hypertext markup language simple और देखे गाइस के HTML describe the structure of a webpage आपका जो webpage उसके structure को यह describe करता है then HTML जो it consists of a series of elements ठीक है और यहाँ पर देखो HTML elements are represented by tags गैस एक चीज़ बताते तो that elements और यह जो tags यह दोनों बहुत important है और दोनों की differences पूछे जाते कि HTML में elements क्या है और यह tag क्या होता है इन दोनों का differences मैं आपको आगे जरूर बताऊंगो all right and last one is HTML elements tell the browser how to display the content आप जो भी add करें थ्रूँ HTML तो इसको कैसे display करवाना है यह browser को भी कौन बताता है आपका HTML बताता है this is it guys हम सिफ HTML का इतना सा ही देखने वाले हमारे PPT में next मैं आपको सब के सब हमारे code editor पर बताता हूं and guys आप लोगों से एक request करना चाहूंगा और वो यह की इस वीडियो को आप एन तक देखिए अगर आप लोगों को यह वीडियो थोड़ा सा भी यूसफुल थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव थोड़ा सा भी पसंद आना तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए आपने सभी दोस्तों को शेर कीजिए Facebook, WhatsApp, Insta, सारे networking sites पे अगर अभी तक आपने मेरे चानल थापा टेकनिकल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजे विकॉज मैं ऐसे डेली ओसम वीडियो करता रहता हूं और मैं बिल्कुल नहीं चाहता है कि आप उसको मिस कीजिए सो गाइस आप देख सकते हो कि HTML के code को लिखने के लिए मैंने एक editor डाउनलोड किया जिसका नाम है Sublime Text Editor अगर आप आप online जाओ गए तो यह जो link दिखाई देर आप इसको क्लिक कर दो और वंसं आप कलीख कर गए तो देख यह डाउनलोडद कर लिए और वंस आपका डाउनलोड हो जाए आप इसको इसको इस्ट्रीके से आप प्लेलिसक्राइण और लिंक नाच यह जाओँ है तो ठीक है इस तरह के से आपको जाना है मैंने एक फोल्डर क्रेट के आप देख सकते हूं HTML CSS बहुत सिंपल सा है यह और एंड वांस फोल्डर क्रेट करने के बाद आपको क्या करना है न्यू फाइल पर क्लिक करना है और कभी भी मोस्टली आपको नाम लिखना रहता है इंडेक्स इस तरह किसे में इंडेक्स आल्रेडी में रखा तो इंडेक्स1.html फाइल का नाम में रख रहा हूं आपको लिखना है .html यह html होना ही चाहिए तब भी आपका हो html फाइल कहलाएगा ऐल्स नहीं ठीक है तो सबसे पहले आपको लिखना रहता है html में जूम कर देता हूं ताकि आप लोग को एकदम clear दिखाए दे और आपने इस तरके से देखो यह less than और यह आप देख सकते हो greater than आपको यह symbol के बीच में आपको इस तरके से html लिखना है जब भी आप इस तरके से लिखते हो आपको इस tag को close भी करना है तो इसको basically हम tag बोलते है अब यहाँ पर close करने के लिए आपको इस तरके से forward slash उस करना है and then आपको simply वही html लिख दिना है तो basically यह आपका opening html tag and यह आपका closing html tag simple इतना ठीक है html के बाद guys आपको वापस लिखना होगा head इस तरके से head को भी मैंने open किया and then close कर दिया ठीक है head tag के अंदर guys अब वह सारे content लिखोगे जो actual में आपके website पर दिखाई नहीं देते title में आप जो भी लिखोगे ठीक है आप देखो कि html हर एक tag को आप जब open कर रहे हो तो आप उसको close भी कर रहे हो by using a forward slash इस तरीके से ठीक है आप देखो कि ध्यान से यहाँ पर देखो html css course तो यह top पर जो आपको कभी भी दिखाई देता है वह आपका title कहलाता अब देखो अब हमें क्या करना guys आपको उसके बात क्या लिखना है head tag को आपने open किया close किया then you have to write body tag आपको body tag लिखना और body tag के अंदर आपके सब कुछ आ जाएगा ठीक है so guys इस तरह के से आपको head tag लिखना है and ठीक उसी के नीचे head tag जहां पर close हो रहा है you have to write body tag आपका head tag यूज होता guys आपके website के information को बताने के लिए क्या है क्या नहीं है और वो आपको website पे नहीं दिखाई देगा and body tag अंदर आप कुछ भी लिखोगे वो सब आपके website में दिखाई देगा अब देखो guys अब हमें सबसे पहले क्या देखना है हमने देखा what is html html को कैसे लिखना उसका structure देखा now we have to see what is html headings तो html headings देखें guys क्या होता है headings को आपको simply h1 ठीक इस तरह के से सेम होई है h1 आपने लिखा and then आपने इसको किया close अब यहां पर आप क्या लिख सकते हो guys यहां पर simply आप लिख दीजे इस तरह के से welcome to html css course 2020 इस तरह के से आपको लिखना है और टोटल आपके पास होते है h6 तक ठीके this is read इतना है basically यह आपके headings आप जब भी website create करते हो इस पर आपको headings दिखाई देते वह आपको h1 h2 h3 456 के अंदर लिखना है जितना बड़ा अगर आप h1 लिखो को तो टेक्स उतना बड़ा होगा और जैसे जैसे आप h2 h3 लिखते जाओगे उतना छोटा-छोटा होता जाएगा टीक है मैं आभी आपको दिखा देता हूं मैं इन सबको paste कर देता हूं सेम ओल राइट इस तरह की से पेस्ट का control है save कर तो है मने headings देख लिया है guys now we will see what is html paragraphs and paragraphs भी बहुत सिम्पल है guys अगर आपको paragraphs यूज करने है अपने website पे तो you have to write p tag आपको इस तरह की से p tag का use करना है और इसको close कर देना this is it अब यहां पर आप guys कुछ भी लिख सकते आप जैसे यह लिखो तो आप देख सकते हो guys मैंने क यह लिखा I guarantee you that this is the best video on html css course ठीक है जी हां guys मैंने सिब लिखा नहीं मैं आपको यकिन दिला तो यह जो मेरा वीडियो होने वाला यह YouTube पे सबसे बेस्ट वीडियो होने वाला है html and css क्योंकि मैं आपको deep में पूरा a to z बताने वालो तो इस तरह की से मैंने paragraph लिखा guys paragraph इ text formatting तो आप देख सकते हो html text formatting जो है यह elements उसको मैंने यहां पर आपके सामने रख दिया है we have b tag strong i em mark small dell sub and sub ठीक है यह बहुत important अब यह सब क्या होता है मैं आपको बताता हूं ठीक है all right guys तो देखिए सबसे पहले मैं क्या कर लेता है अगें एक paragraph tag लिख लेता हूं ठीक है मै यह देखिए यहां पर बहुत simple सा चीज लिख रहा हूं that is my name ठीक है इस तरीके से my name is Vinod Bahadur Thapa all right इस तरीके से मैंने लिखा my name is Vinod Bahadur Thapa and I am a full stack devil पर इस तरीके से मैंने लिख दिया ठीक है control as save करता हूं अब भी अगर मैं आपको दिखा हूं इसको मैं फिलाल के लिए comment कर द यहां पर मैं पेश कर देता हूं now my name is Vinod Bahadur Thapa and I am a full stack developer इतना हुआ ठीक है अब देखो गाईस मैं आपको एक चीज बता तो इसमें कैसे यूज़ करना है सपोज आपको टेक्स बोल्ड करना है तो आपको क्या करना है simply again इस तरीक से आपको बी टेक यूज़ करना है ठीकर ज करता है आपको कुछ इस तरीके से देखो अब यह बोल्ड हो गया आपका basically ठीक है all right इतना हुआ अब उसी तरीके से आपको यह जो italic करवाना है let's say आपको stack developer जो लिखा उसको italic में दिखवाना है so you have to write i tag इस तरीके से आपको you know i tag उस करना है और आपको उस i tag को close करना ठीक है तो इसको में इस तरीके से हटा देता हूं all right और आपको इस तरीके से लिखना है तो इस तरीके से मैं control या save करता हूं and refresh कर देता बूम गया इस तो आप देख सकते full stack developer और हाँ एक और चीज याद रखो कि आप कभी भी अगर HTML में work कर रहे हो ठीक है and आपने सोचा कि कि या में तो इतना सारे स्पेस दे दिया control या save कर या तो इतना याद रखोगा इसे spaces matter नहीं करता आपका खाली वो एक ही space लेगा चाहे आप जितना भी space दो चाहे जितना भी आप इस तरीक से underline करो वो एक ही space मानेगा उसको ठीक है तो इतना आपको याद रखना है इतना ह क्या होता है underline तो आप देख सेकते हैं बहुत सिंपल ही है एक प्रकार से क्योंकि वी से बोल्ड आई से टैली क्यों से अंडर अंडर लाइन तो इतना सिंपल अंडर लाइन हो गया ठीक है अभी लेट से कि आपको यह जो बीनो दिसको आपको हाइलाइट करना है तो हाइला अब यहां कि यह जो बोल्ड टैग होने से पहले आपको आपका यह मार्क टैग को क्लोज करना है यह एक सिंपल सिंपल सरूल से आपको यह सब फॉलो करने होंगे क्योंकि मैं मार्क टैग को बोल्ड के अंदर यूश कर रहा हूं तो बोल्ड खतम होने से पहले बोल्ड को क् और चीज दिखाता हूं that is here एक काम कर सकते हो आप नहीं तो मैंने आपको डेल नहीं दिखा है तो आप डेल में बता देता हो आपको लगता है यह तो रॉंग हूग हो गया अगर जो लिखे लिख्ल लो तो आगर 27 को डेनी'll वाउग इसको खाली श्ट्राइक कर रहा है मतलब हम उसको खाली बोल्डर नहीं इसको रीड मत करो है यहां पर क्या करना है यह जो है टू नीचे होता है यापको लिखना है इस तरी किसे सब ठीकिए युज रिखना है और रिखने में तो अगर याद होगा जब हम मैट्स में अलजेब्रा पढ़ते हैं तो we have x2 plus y2 square, ऐसे कुछ भी है, ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, उसको अगर मुझे दिखाना हो, तो x, ठीक है, x का power 2 दिखाना है, तो मैं super script tag use कर रहा हूँ, तो इस तरह के से sub आपको लिखना है, sub, आपको यहाँ पर 2 लिख देता हूँ, plus y square, तो यहाँ पर आप देख सकते हूँ, हमें finally हमारा output मिल चुका है, जो की है, x का power 2 plus y का power 2, and यह जो power of 2 लिखना ना कैसे बहुत मुस्किल होता, आप कैसे लिखते, but by using a sub and sup हम यह बहुत इजली कर पाते, तो basically sub मतलब, sub script and sup मतलब super script, इसका मतलब यही है, इसका full form अभी just, alright, so guys, text formatting complete हो चु कैसे करना है HTML के अंदर, और यह जो HTML styles आपको दिखाए दे रहा guys, basically यह न CSS के अंदर आता है, तो आगे जो CSS का course होगा, उसमें मैं complete आपको styles property के उपर बताने वाला हूँ, but अभी भी मैं आपको इसमें थोड़ा बहुत बता दूँगा, तो guys, अगर आपको थोड़ा बहुत लगे, यह यह property में कहां से लिख रहा हूँ style tag के अंदर, यह style property के अंदर, तो आप बिल्कुल tension मतलो, CSS में मैं इसको completely cover करने आला हूँ, and आपका पूरा doubt killer हो जाएगा, and we have this comments तो देखिए guys, तो सबसे पहले मैं again सबसे उपर जाता हमारे headings पे, और मैं क्या करता हूँ, comment कर करने के लिए अगर आप sublime text editor यूज करो तो आपको सब को copy करना है एक साथ, and you have to press control and question mark, this is it, अगर आप control and question mark यूज करते हो, I mean press करते हो, ठीक है तो आपका automatic comment हो जाता है, else आप देख सकते हो कि आपको अगर comment करना होता, अगर आपको individually guys comment करना होता तो आपको यह less than, then आपक exclamation, then, hyphen, hyphen, इस तरी की से, ठीक है, dash dash भी आप बोले हो, and then again dash dash greater than, तो guys आप इस तरी की से simply इनको comment out कर सकते हो, अभी फिलाल इसको मुझे नहीं चाहिए, तो and one more thing, अगर आप sublime again use करो, और जिसको आपने already comment कर दिया है, again वहाप अगर आप control and question mark प्रेस करते हो, boom guys, आप दे ठीक है, तो as it is रखा मैंने, comment आपको पता चल गया क्या है, all right, sub चलेगा, अभी देखो, इसको मुझे style करना है, तो कैसे, तो यहाँ पर क्या लिखना आपको style से, यह आपका एक attribute क्या लाता है, क्या क्या लाता है, एक attribute, ठीक है, all right, तो यह h1 तो आपका tag था, ठीक है, and then again आपको बता आता हूँ, चलो, ठीक है, मैं आपको एक चीज़ बता ही देता हूँ, that is difference between tag and आपका elements, tag मतलब क्या होता है, जब भी आपको tag लिख रहे हो, जैसे मैंने लिखा h1, तो अगर मैं सिर्फ h1 tag यूज कर रहा हूँ, opening and closing h1 tag, तो यह आपका tag है, क्योंकि हम बोलते ह हमें भी बोल रहे हूँ, h1 tag, लेकिन जैसे ही इसके अंदर अगर आप लिख दोगे, hi, what's up, ठीक है, इस तरीके से आप कुछ भी लिख सकते हो, what's up, तो गाइस क्या हो जाएगा, आपका h1 tag तो है, but उसके अंदर आपने कुछ data fill कर दिया, now अगर आप इस complete line को represent करना चाहो होगे, so you have to say h1 element, यह अब आपका एक element कहला रहा है, because element is the combination of data inside the tags, यह tag है, और इसके अंदर आप कुछ fill कर देते हो, कुछ लिख देते हो, वो आपका element कहलाता है, basically combination, else अगर यह सिर्फ और इस तरीके से h1 है, तो यह आपका tag कहलाएगा, ठीक है, simple opening tag, closing tag, और यह पूरा का आपको represent कर रहा है, elements को, तो basically अभी फिलाल आपका यह एक element है, तो यही है difference guys, इन दोनों में, ठीक है, आपको यह ध्यान में रखना है, अब मुझे इस पर यूज़ करना है style tag, तो देखो guys, कैसे होता है style tag, बहुत simple है, यहाँ पर क्या करता हो guys, हर एक element के पास, यह tag के पास अपना एक attribute होता, तो हमारे पास एक style नाम का attribute है, simple इस तरी के से मैंने लिखा, यहाँ पर let's say guys, इसका में color change करना चाहूंगा, और इसका में background color change करना चाहूंगा, ठीक है, यह जो आपको दिखाए देरी properties, guys इसका बिलकुल आप tension मतलो, मैं आगे CSS में यह complete बताने वाला हू एक का एक background, size, position, clip, color, repeat सब बताने वाला हूँ, ठीक है, अब भी सिर्फ आप इतना समझ लीजी, कि style करके भी एक attribute होता है, बस ठीक है, बस इसमें आपको इतना ही समझना है HTML में, क्योंकि यह CSS के पार्ट है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा attractive दिखाने के लिए यह कर अब भी बस आपको यह दिखाने के लिए, एक जलक दिखाने के लिए कि, without CSS HTML बहुत अदूरा है, तो अगर आप HTML कर लेते हो, then आपको CSS करना ही पड़ता है, ठीक है, गाइस, आप देख सकते हैं, कि मैंने just color जो एक property है, उसकी मैंने value add कर दी है, and then background color जो है, उसकी भी मैंने एक property add कर दी, और यह जो color है, इसको हम बोलते है, hexa code, और यह color कहां से लिया बोलने से, guys, अगर मैं आपको बता हूँ, तो there are many ways, flat, इस ठीक है, मनलब बहुत सारे color आप simply किसी को भी इस तरीक से copy करो, यहाँ पे copy किया, और यहाँ पे आप चिपका सकते है, तो करने के बहु अब यह सब के ऊपर मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, that is Google Fonts, guys, एकदम, you know, HTML CSS के अंदर यह नहीं आता, यह थोड़ा advanced है, लेकिन मैं आपको इस पे दिखा रहा हूँ, कि आप किस तरीके से अपने website के अंदर, you know, Google Fonts को यूज़ कर सकते हो, ता कि आप अपन मैं नीचे description and comment section पर आपको provide करने वाला हूँ, so basically Google Fonts पर गया हूँ, अब देख सकते हूँ, जो टैग है, इसको अगर मैं हटा दू यहां से, तो मैंने plus पर क्लिक किया, इस तरीके से एक pop-up आजा था, बस मुझे इस link को copy करना है, alright, एकदम title के अंदर, मैंने आपको क्या ब add करना है, अब इससे होगा यह, कि अभी just मैंने जो यह add के वो आपको कहीं पर भी नहीं दिखेगा, क्योंकि वो head tag के अंदर है, alright, इस तरके से मैंने link ले लिया है, अब मुझे इसकी जो एक property है, alright, और यह जो property, basically यह भी CSS के अंदर आता है, that is font family, तो guys, यह सब मैं आपको आगे जो CSS course है, इसी में ही मैं आपको complete बताने वाला हूँ, विलकुल आप tensor मत लीजे, लेकिन फिलाल अभी आप समझ लीजे, तो मैं बस इसको जल्दी से style tag लिख लेता हूँ, यहाँ पे, इसको मैं start tag, और alright, यह बस, ठीक है guys, इसको आप अभी आप इतना मस समझो, यह ब better and best, इस तरी के से हो गया guys, अपना काम complete, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे, text, align, center, alright, इस तरी के से text का जो align है, उसको मैंने center कर दिया है, यहाँ पे मैं चाहिए तो guys, padding ले सकता हूँ, और यह जो padding होगा 10 pixel, 0, alright guys, आप देख सकते हैं, यह बहुत beautiful दिखाई दे रहा है, and, मैं आपको फिर से बोल रहा हो guys, please, यह जो भी मैंने style attribute के अंदर लिखाना, इसका विल्कुल भी tensor मतलो, आगे CSS का course है, इसी में, आपका पूरा doubt clear हो जाएगा, ठीक है, यह तो just मैं आपको थोड़ा से attractive दिखाने के लिए, साथ क्योंकि बहुत सारे लोगों के mind में पता क क्या होता है, जब HTML करते करते हैं, उनको चाहिए, नहीं, CSS में color कैसे हो रहा था, वो background कैसे हो रहा था, तो guys, वो ऐसे ही हो रहा होता है, ठेक है, यह बस आपको दिखाने के लिए, यहां पे एक आप property that is text transform, मैं कर देता हूँ, capitalize, तो basically इससे होगा यह, कि आपका यह, जितने completely देखेंगे, अब इसका बिल्कुल टेंस मतला, all right, इतना हो चुका है guys, तो हमने styles भी देख लिए, हमने comments भी देख लिए, now guys, अब हमें क्या देखना है, देखे, all right guys, now we will see HTML links, और उसके बाद हम देखेंगे HTML images, तो यह दोनों को मैं आपको एक साथ दिखाता हूँ, ठीक ह तो देखें guys, अगर आप HTML and CSS करते हो, तो आप भी कुछ अपना इस तरह किसे website बना सकते हो, जैसे मेरा thapa technical.com है, तो basically इसमें जितने भी आपको content दिखाई दे रहे हैं, वो सब आपके HTML के मदद से उतर, जितना भी यह design, color, fill, look दिखाई दे रहे हैं, वो सब आपके CSS के थू होता है, तो guys, यही है आपके HTML and CSS का best फाइदा web development के लिए, तो अब HTML links मतलब क्या guys, अगर आप देखोगे, यह जो मेरा website है, यहाँ पर आप देखोगे, about us पर अगर मैं click करता हूं, तो यह दूसरे page पर जाकि refer कर रहा है, तो यह कैसे हुआ, समझ रहे हैं, तो इसके लिए इस क्या करना है, we have anchor tag, a tag, ठीक, आप जैसी anchor tag लिखते हो, इसको मैं हटा जेता हूं, यह best फाइदा है, यह sublime text editor का की, automatic सब कुछ आ जाता है, but अभी आप एक beginner हो, तो आपको दिखाना चाहूंगा, anchor tag का आपको इस तरह की से close करना है, a, then you have to write h rep, basically आपको बोला है, hypha reference, य इस से पहले आप इसको close कर लो, all right, ठीक है, यहाँ पर मैं क्या लिख देता हूं, थापा technical, all right, इसको मैं control एक सेव करता हूं, इसको मैं क्या कर रहा हूं, वापस मैं अपने home पे जाता हूं, इसको copy file पात करता हूं, और यहाँ पर मैं paste कर देता हूं, जब आप देखोगे, आप control एसको copy कर लो, तो वो आ जाता हूं, अब मैं अपने browser पे जाओंगा, आप देखोगे, थापा technical, अगर मैंने click किया, and boom, आप देख सकते हो, मेरा website पे एक click हो गया, तो इतना सिंपल है, इतना तो आपको पाता चल गया, आप next time कोई भी website पे आप जा रहे हो, अगर उस पे click किया, all right, यहां पर अगर आप जाओगे, तो यह देखोगा, इस कैसा लगा आपको, anchor tag use हो रहा है, और यहां पर थापा technical.com, about us.html का page और यहां पर anchor tag close हो रहा है, एक second, और दिखाता हो, यह देखो, same वही जो मैंने आपको यहां बताया, थापा technical.com, और इस पे, यहा इतना हो गया, अब हमने एक चीज़ यह notice किया, कि जब मैं इस पे click कर रहा हूं, तो वो उसी page पे open हो रहा है, ठीक है, वो हमें नीचे, तो उसके लिए हम क्या use करते है, इस target, target एक attribute है, जिस पे अगर आप लिखोगे, underscore blank, underscore blank, अगर आप लिख किया, अगर इसको refresh करते हो, now उसी, click क्या, and boom guys, यह आपका page इधर ही है, अब वो दूसरे page में जाके open हो जाएगा, तो इस तरी के से आप लिख सकते हो, by default है क्या रहता है, self रहता है, ठीक है, तो self मतलब उसी page पे लेकिन हमें क्या चीए, underscore blank, ताकि वो दूसरे page में जाके दिखाई दे, ना कि same page पे हमे All right guys, इतना हो गया, इसको मैं control as save करता हूँ, और एक और जिस मैं आपको दिखाता हूँ, कि जब यहाँ पर आप देख रहे हो, तो इसका जो यह underline by default आ जाता है, जब भी आप anchor tag उस करेगो, तो नीचे underline by default आ जाता है, and just मैंने अभी आपको दिखाय, we have a styled attribute, तो इसके अ इतना हो गया, इतना हो गया, अभी मैं आपको एक और चीज दिखाता हूँ, that is guys, आप यहाँ पर एक और आट्रिब्यूटर जिसका नाम है title, आप अगर title लिखोगे ना, तो देखो यहाँ पर लिख सकते हो, click to visit, या आप कुछ भी लिख सकते हो, and इसको मैं अगर refresh कर दू मैं hoover कर रहा हूँ, जब आप अपने mouse को उस particular text के उपर लेकर जा तो we called hoover, ठीक है, तो click to visit था, इस simple इतना हो गया, अब एक best part दिखाता हो, कि अगर आप button tag का यूश करते हो, तो हमारे पास HTML में button tag भी होता है, इस तरी किसा अगर आप button tag के अंदर anchor tag यूश करते हो, boom guys, अ अब आपका एक button है, अब simplest पर click कीजिए, आपका website open, तो यह होता है, आपका anchor tag, hyphen, links, हम इसको बोलते है, HTML के अंदर, ठीक है, and then मैंने आपको बताता है, now we will see HTML images, तो images add करने के लिए, और obviously, आपका एक tag दे रखा, जिसका नाम है, img, and एक चीज़ देखो, जैसे मैं click बोंगा, आपने एक चीज़ नोटिस क्या हो, कि सभी के सभी को जब भी में type करता हूँ, वो close हो रहे है, यह चीज़ आपको ध्यान रखना है, सभी के सभी जो भी आपके tag है, वो सब के सब close हो रहे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इमेज tag ऐसा है, जिसको आपको close नहीं करना है आपको close नहीं करना है, सो अगेन इसको मैं हटाता हूँ, इमेज tag जब भी आप इसको रहे है, इस डवल कोट के अंदर आप जो भी इमेज का लिंक दोगे, वो आपको दिखाई देगा आपके website पे, जैसे यह मेरा website है, यहाँ जो background में image दिखाई दे रहा है, यह आपको जो already एक folder बनाया है, उसी folder के अंदर, that is our HTML and CSS images नाम के folder के अंदर एक file है, तो मुझे अब क्या करना है, मेरा index1.html का file इधर है, मेरा folder इधर है, तो सबसे पहले मुझे उस folder के अंदर access करना है, and then उस file को access करना है, so कैसे, images में ने file का नाम लिखा, then you have to write forward slash, बहुत सारे लोग यहाँ पे mistake यह कर देते, वो forward slash नहीं लिखते कभी, मतलब उनको समझ में नहीं आता, तो आपको simply folder का नाम, forward slash, and then आपका जो भी file का नाम है, जो भी आपकी image का file का नाम है, hmlcss.png, अब यहाँ पे मैं जाता हूँ, 3, अगर width दे दू, मैं 400 का, ठीक है, आपको pixel, pixel कुछ नहीं लिखना, खाली 400, and then height आप दे दो 200, control, save करता है, and मैं आपको दिखा हूँ, perfect, देखो, कितना perfect दिखाई दे रहे हमें, alright, अब उसी तरी किसे देखो, guys, मैं आपको एक चीज़ बता ना बूलगे, आप देख सकते यह जो मेरा button है, alright, जिसमें मैंने link add करके रखा हुआ है, and मेरा यह जो image है, दोनों के दोनों एक साथ दिखाई दे रहे है, तो मुझे क्या चीज़ की, guys, मुझे एक की नीचे एक चीज़, so again, आपको क्या करना, button के नीचे आके, सिर्फ BR tag लिख देना है, BR break, तो इस तरी क आपको क्या लिखना है, horizontal line, ठीक है, सिर्फ HR लिखना है, and boom, इस देखो, आपने notice के एक आपको HR line दिखाई दे रहे है, यहाँ पर देखो, यह line आ जाता है, तो BR से break, HR से horizontal आपका एक line आ जाता है, this is it, इतना simple, अभी देखो, guys, एक चीज, जैसे हम इस पे hover कर रहे है, तो click link perfectly के video, तो आपको याद होगा, guys, मैंने, ठीक, I think, एक हफते पहले आप देखोगे, तो मैंने पूरा complete video बनायता है, HTML5 and CSS3 के उपर, जैसे मैं आज यह बना रहा है, HTML and CSS3 के उपर, ठीक है, तो यह आज जो video complete कर लोगे, आप HTML and CSS3, उसके बाद HTML5 and CSS3 देखना बहुत important है, मैं मैंने complete बता है, यह भी YouTube में best video है, इस topic के उपर, all right, इतना मैंने कर दिया है, यहाँ पर control and save करता हूँ, इसको refresh करता है, and boom, guys, इसे देखो, HTML5 and CSS3 complete video, अब जब भी hoover करोगे, वो आपको दिखने ही वाला है, और यह image tag में एक बहुत important attribute हो, जो की है, आपका alternate, alternative, इसका मालब तब यह वाकि, guys, यहाँ पर अगर मैं लिख देता हूँ, HTML, CSS, pick, तो इसका मालब पता क्या है, बहुत टाइम क्या होता कि, guys, आपने अगर by chance, you know, अभी देखो, वो कहीं देखनी रहा, जो मैंने लिखा, लेकिन most of the time, अगर आप URL रॉंग दे देते हो, यह आपके server से वो image कहीं गायब हो जाता है, तो उस case में क्या होगा, देखो, image का आपको ने जो width and height वो दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, HTML, CSS, pick, तो यह basically alternative, by chance अगर आपका image का यह जो URL है, वो जो link के वो proper नहीं है, तो उसका alternative यहाँ में पता चल जाए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, इस तरिके से HTML, tables और यह बहुत important है, ठीक है, comment कर दिया मैंने, अब देखो, tables लिखने के लिए, again अपने एक चिस notice करी चुका होगा, guys, जो जो हमें चाहिए, वो already पहले से ही HTML में है, table चाहिए, table का tag दिया हुआ, image चाहिए, image का tag दिया है, anchor link चीए, anchor link का tag दिया हुआ, paragraph चीए, p दिया हुआ, मतलब सब कुछ पहले से ही है, अब देखो, table लिखने के कैसे होता है, ठीक है, एक second, पहले मैं आपको क्या करता हूँ, मैंने already एक बना के रखा है, copy file पात, क्योंकि समझाना जरूरी है, सबसे पहले तो, ठीक है, यहाँ आपका row है, तो basically कितने row है, एक row, and then we have second row, तो basically हमारे इस table के पास दो row है, column कितने है, YouTube एक column है, यह topic एक column है, degree एक column है, subscriber एक column है, तो basically हमारे पास एक, दो, तीन and चार column, और एक and यह हमारे पास दो row है, तो दो row और चार column है, ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ, इसको लि लिख ले है, लेकिन हमारे पास कितने row है, we have table row, तो यह अपका tag का full form है, t, r, मतलब table का row कितना है, एक, और हमारे पास है दूसरा row, all right, ठीक है, हमारे पास पहला row, यह दूसरा row, पहला row, यह हमारा दूसरा row, एक row के अंदर कितने columns है, चार, लेकिन जो पहला वाला topic है, ज थोड़ा bold दिखाई दे रहा, आप चाहिए तो guys, यह जो B है, आपका यह जो B tag, आप इसका यूस कर सकते थे bold दिखाने के लिए, लेकिन क्यों जब हमें already कुछ दिया हुए table वालो ने, ठीक है, तो यह जो है, आपका heading है, यह simple आपका data है, लेकिन देखने वाली बात है, total यह चार कॉलम्स है, तो एक रो के अंदर कितने कॉलम्स है, चार, तो वी हैब पहला यह table का heading, टी एच, table heading, एक, दो, तीन, एन चार, ओर राइट, ठीक है, तो क्या क्या है वो YouTube name, copy करता हूँ, paste, then यहाँ पर है आपके पास topic, then we have क्या है guys, degree, ठीक है, इस तरीके से मैं यहा copy करता हूँ, paste, this is it, अब इसको मैंने इतना लिखा, and अगर मैं अपने वाले में इसको paste कर दू, तो आपको कुछ इस्तरीके से दिखाई दे रहा है, जैसे आमें चीए, ठीक है, और एक और चीज, मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, कि वो BR tag उसकरता हूँ, else आपको clearly नहीं स कर देता हूँ, ताकि नीचे से भी आपको space दिखाई दे, perfect, इतना हुआ, all right, ठीक है, अब उसके बाद आप देखोगे तो guys, यहाँ पे same होई है, दूसरे row में भी we have YouTube name का जो है, data यह है, topic का data, programming degree मैंने master किया in computer science, subscriber वाभी 1 lakh हो चुका है, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों क data, इस तरी के से, ठीक है, यहाँ पे आप लिख दीजिए guys, इस तरी के सितापर technical, तो जो सबसे पहला row है, I mean पहला जो heading है, उसका data पहला इधर आएगा, उसके बाद again आपको TD लिखना है, programming topic आपको यहाँ पे लिखना है, इस तरी के से, ठीक है, and गलती से अगर मैं आपको बता था, अभी रूखे, पहले मैं अच्छे से समझा देता हूँ, यह आपने लिखा, इस तरी के से MCS, यहाँ पे, and then again we have TD, यहाँ पे आपने लिखा 100 के, ठीक है, इस तरी के से मैं ने लिखा, ctrl s, save क्या, तो almost now हमें वही same result मिलेगा, जो अभी मैं आपको दिखा रहा था perfect, लेकिन by chance अगर यह programming में यहाँ पे ना लिखे, अगर last में कर दू, last में कर देता हूँ, और इसको मैं इस तरी के से हटा देता हूँ, तो आप देखो क्या होगा, तो देखो guys, YouTube name था पर technical तक ठीक था, लेकिन topic पे MCS आगे, degree पे 100 के subscriber पे programming, तो यह आपको ध्यान देना है जब आप देख रहे हो कि आपका जो पहला रो है, उसमें जो second column है, उसी की ही data आपको दूसरे रो के second column में ही देना होगा, तो यह बस आपको एक चीज़ ध्यान देना है table में, else आपका सब सही है बाकी, ठीक है, control है, save करता हूँ, now again back to normal, अब देखो guys, यह table हमें लग नहीं ना तो इसमें border है, इसमें ना तो इन सभी data जो padding है, उनकी बिच ना कोई padding हो रहा है, न data कोई space है, तो कैसे करूँ देखो, तो simply guys, अगर आपको table में border चाहे, तो again we have attribute जिसका नाम है border, and simply आप one लिग दीजे, इस तरी के से आप one लिग दोगे, तो आपको border दिग गया, perfect, अ देखो, ये एक rectangle box के अंदर है, उनकी बिच में कुछ space है, तो basically हम उसको बोलते cell, ये जो topic है, ये यूटूब ने में, ये जो box है, उसको हम बोलते cell, और उसके बाहर की space को हम बोलते cell spacing, उसके अंदर के जो space है, अगर topic को आपको तो आप बढ़ा करना है, उसके थोड़ा ज ये जो YouTube name और topic की बिच का space कम हो जाएगा, perfect, सब चिपक गए, अब मुझे ये degree देखो, कैसे चिपक गए न, इसके उपर नीचे मुझे अंदर की तरफ मुझे space ची, तो हम उसको बोलते cell spacing, cell spacing में लिख देता हूँ 10 simple, आप 1, 2, 3, 5, कितना भी देख सकते हो, 10 लिख दूँ अब भी पेश कर सकते हो, data अलग-अलग तो आपका इतना beautiful table एक create हो जाता है, alright, and आप देखोगे तो guys, ये center में नहीं है, जितने भी हमारे ये data है, वो center में नहीं है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो guys, यहाँ पर simply एक और property है, that is your style के अंदर अगर आप जाके लिखोगे text align center, and boom, sub center में आगे, लेकिन मैंने एक और चीज नहीं बता है, वो ये कि अगर आप पूरे कोई center tag के अंदर लिख देते हैं, ठीक है, इस तरिके से table को ही, अगर आप center tag के अंदर लिख देते हैं, जो कि बहुत लोग ये करते हैं, तो क्या होता है, center tag है हमारे पास, तो दे इसकी आदत हो जाती है, बेटर अब style attributes करके text align center लिखो, क्योंकि ये जो center keyword है, I mean center tag है, ये html5 में ये अब नहीं है, उसको remove कर दिया गया था, ठीक है, इसलिए में center tag यूज करता भी अब, लेकिन आज के time में भी guys, बहुत सारे लोग html5 में भी center tag यूज कर रहे होते हैं जो कि नहीं है, और इतना हो गया guys, हमारा table इतना ही था, so guys table के लिए इतना ही बहुत important है, ठीक है, क्योंकि html5 में self spacing and self spreading support भी नहीं करता है, लेकिन फिर भी मैंने आपको पाता है, and one more thing that in table we have row spam and a call spam, अगर मैं आपको row spam मतलब क्या है, let's say ये जो आपका YouTube है, ठीक है, and let's say कि अगर इसको दो कॉलम चाहिए, तो क्या लिखे का, call spam, and आपको इसे टू लिख देना है, तो देखो क्या होता, control s, save करता हूँ, यहाँ पर मैं जाता हूँ, refresh करता हूँ, तो आप देख सकते, YouTube ने आपके दो कॉलम की space ले लिए, call spam equal to 2, YouTube मतलब दो कॉलम का space, उसी तरीक परता हूँ, तो basically अभी यह मेरा, यह अभी फिलाल एक ही रोल है, तो अभी दो space ले लेगा, यह देखो, दो space ले लिया, और YouTube ने दो कॉलम ले ली, तो basically यह आपका row spam, यह आपका column spam कहलाता है, और आपको पाता है, call spam क्या होता है, अगर आपको कोई भी, आपका heading हो, you know, य in rows, तो आप row spam लीजेगा, जैसे यहाँ पर मैंने आपको दिखाया, just अभी, है की नहीं, यह देखे, इसने दो row की space, यहाँ पर देख सकते हो, programming है, और यहाँ पर आपका थापा technical है, यह दो row थे, अलग-अलग, but now इसको मैंने row spam to लिखा, तो इसने completely दो row को एक मान लिया, आप एक पूरा space ले रहा है, उसी तरी के से यहाँ पर आप देख सकते हो, थापा technical, एक column, programming, दो column, लेकिन हमारा यूटूब heading उसने दो column ले ली, क्योंकि मैंने call spam to लिखा था, तो इसको आपको अपने ध्यान में रखना है, अपने mind में रखना है, and then आपको काम करना है, औ time table आप देख लिए, आपको पूरा doubt clear हो जाएगा, alright, ठीक है guys, हमने tables भी देख लिए, and now we will see what is list, and then हम देखेंगे html forms, alright, so guys, list क्या होता है html में, list आपने, आपको मालूम होगा guys, अगर आप कभी भी, you know, market जाते हो, तो आप एक list बना के जाते हो, let's say swapping list, या school में, html, we have two types of list, हमारे पास दो types के list है, alright, तो वो दो कौन से थे हो, सबसे पहले we have on order list, ul, on order list, ठीक है, on order list, आप इस तरी के से लिख सकते हो, we have on order list, and then again we have one more, that is your order list, ol, ठीक है, तो अभी मैं आपको दोनों बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हमें यह देख लेते on order, आपको ना क्या लिखोगे guys, इस तरी के से आप लिख सकते हो, एक paragraph tag, list of shopping, shopping, तो यहाँ पर क्या करोगे guys, on order ul लिखना है, उसके बाद आपको लिखना है list, अब कौन सा, on order list है तो आपको लिखना है li, ठीक है, इस तरी के से li लिखना है, ठीक है, and then उसको close करना है, तो इस तरी के से आ आपने guys, li को close कर, यहाँ पर आप कुछ भी लिखो, let's say laptop, ठीक है, again यहाँ पर जाओ, li को लिखो, यहाँ पर आप लिख दो bag, मतला bag तो चाहिए, फिर आप लिख दीजे pen, या keyboard, या mouse, अब कुछ भी लिख सकते हो guys, यहाँ पर आप लिख दीजे, फिर notebook, ठीक है, control है, save कर करता हूँ मैं, अब गर यहाँ पर जा कि आपको मैं दिखा हूँ तो guys, कुछ इस्तिर किसे आपको दिखाए देखा, laptop, bag, pen and notebook, alright, एक second, एक second, मुझे क्या करना है, इसको copy करता हूँ, क्योंकि नीचे space आपको दिखाई नहीं दे रहा है, फिर आपको मजा नहीं आएगा, त से अब भी जो आपको दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं कि आपको एक disc दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप लिख दोगे, यहाँ पे इस तरके से square, ठीक है, square का डबबा होता है, तो आपको देखो guys, zoom कर देता हूँ, यहाँ पर आपको square दिखाई दे रहा है, उ circle में भी यह circle है, लेकिन इसमें background color black दिखाई दे रहा है आपको, this is it, इतना सा ही है, alright, तो यह था आपका un-order list, now we have a order list, जैसे school में आते हैं, ascending order में नाम wise आपको लिखना है, तो आप कैसे लिखोगे, इस तरके से से, A से, Arjun, ठीक है, क्योंकि A आए ना पहले, and then B आएगा B से, आप लिख दीजे, B निता, इस तरी की से, alright, and then आप लिखोगे, दूसरा C से, guys, नाम मुझे याद नियारा, Chris लिख देता हूँ, and I think spelling सही है, Chris की, ठीक है, यहाँ पर मैं जाता हूँ, D से, Don लिख देते है, ठीक है, किसका क्या जारे लिख दे, हमेंने, refresh, and one more thing, आप देख सकते हो, now, order list जो है, उसमें आप देखोगे, तो one, two, three, and four, तो इस तरी की से, आपको पता चल रहा, पहला आपको ये, then ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास type होता है, suppose अगर आप capital A लिखते हो, all right, capital A, तो आप देखोगे, guys, capital में A, B, C, 3D दिखाई दिया, अगर आप small A लिखते हो, तो आप देखोगे, आपको small A, B, C, D, दिखाई देगा, उसी तरी के से, भी आप रोमें नमबर, and by default वो आपका one रहता, I mean आपका numbers तो one, two, three, और एक और चीज़िए, कि guys, यहाँ पर आप स्टार्ट करके, एक और एक और अट और यह बहुत सिंपल है, and बहुत इंपोर्टेंट भी है, guys, क्योंकि हर जेगे forms होता है, चाहे वो contact form हो, चाहे वो email का form हो, validation form हो, login form हो, sign up form हो, जो भी form हो, यह भी आप देख सकते हो, यहाँ पर we have a contact, get in touch, name, email, message, send, ठीक है, तो form देखो, now हमारा last topic हो, that is our HTML form, तो यहाँ प यहाँ पर आपको लिखना है एक label, यहाँ पर लिख दीजिए, username, simply label करके username, एक BR tag use कीज़े, then you have to write input, ठीक है, इसको close करो, यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको लिखना है, कि input का type कौन सा है, आपको लिखना होगा, text, और राट, इस सिर्फ अगर आप इतना लिख है, simple and, यहाँ पर आप चाहिए, तो इस तरीके से, h3 के अंदर आप लिख सकते हो, contact form, इस तरीके से, ठीक है, तो वो आपको वहाँ पर दिखाई देगा, contact form, बहुत ब्यूटिफुल तरीके से, all right, यह आपका username आया, all right, and, एक second, यहाँ पर इतना beautiful हमें दिखाई दे रहा ह जूम कम कर देता हूँ, username आया, उस तरीके से, आप इसको करो, copy, यहाँ पर एक काम करो, double BR कर दो, ठीक है, all right, अब मैं इसको करता हूँ, copy, copy किया, ठीक है, यहाँ पर मैं जाता हूँ, paste, all right, ठीक है, now instead of username, I will write password, एक second, password में use नहीं करता, contact form में, लेकिन बस दिखाने के उसी तरीके से, जब आप password लिखते हूँ, तो आपने notice के होगा, guys, password आपको दिखता नहीं, तो वो इसलिए, क्योंकि already type में आगर हम password लिख देना, HTML ने हमें already वो property दे रखा, जहाँ पर मैं सिर्फ password लिख दूँ, ठीक है, यहाँ पर आप आप देखोगे, तो वो आपको इ secret key की तरह, तो username, password हो गया, and again, मैं यहाँ पर जाता हूँ, paste करता हूँ, यहाँ पर चाहिए, तो guys, आप इस तरीके से email ID लिख सकते हो, और एक चीज़ यहाँ रखना है, ठीक है, email ID, जब आप HTML 5 यूज़ करोगे, तो वहाँ पर already आपको type में email मिल चुगा, लेकिन HTML में email न इस वीडियो को अगर आपने देख लाए, तो आप जरूर मास्टर बन जाओगे, guys, पहले इस वीडियो को देखके HTML CSS के मास्टर बन जाओ, and then HTML 5 CSS 3, आप फिर 2020 आपका, फिर JavaScript तो मैंने अल्रेडी करी चुका है, अब Advanced JavaScript का Series भी चल रहा है, ठीक है, और यहाँ पर आप देख इमेल आइडिया राइट मोबाइल नमबर, ठीक है, मोबाइल नमबर लिख देता हूँ, पॉफेक्ट, and एक और चीज यहाँ रखना है, कि जब भी आप यहाँ पर लिखते हो, तो आपको एक नेम टैग उस करना रहता है, ठीक है, मैं यहाँ पर जाता हूँ, अब एक जगे पर लिख रहाता है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यूजर नेम, ठीक है, यहाँ पर capital मत दो, simple रखो, और यहाँ पर लिख दो गाई, कि आपका password है, पासवर्ड यहाँ पर लिख दो, email, ठीक है, लेटर ओन जब आप PHP में इसका contact form बनाओगे, यूनो, तो उस समय ये name keyword में, जो आप value pass करें, वहाँ पर चाहिए रहता है, इसलिए name आप रखाओ, और यहाँ पर लिख दो, इस तरीके से mobile number, mobile, ठीक है, बस इतना ही रखना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, अब उसके बाद गाई साब क्या करो यहाँ पर, आप एक mobile number होगे, आपको select, select करके हमारे पास एक और tag है, इसमें क्या होगा, suppose आपको option देने, option पता क्या देना, आपको कौन सा pack चाहिए, जैसे आप अगर कोई hosting लेने जाते हैं, आपको premium, business, या personal मिलता है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो, select your plan, इस तरीके साब लिख सकते हो, select your plan, ठीक है, आप इस आप लिख दो, personal, आपको personal plan चाहिए, यहाँ पर लिख दिखा दो, इस तरीके से personal हमने दिखा दिया, उससे तरीके से यहाँ पर जाओ, option दो, यहाँ पर आप दे दो value, same, आप कुछ भी value दे सकते हो, जो आपको वाँ पर show करवाना, यहाँ पर लिख दीजे, business, यहाँ पर we have a premium, यहाँ पर मैं जाता हूँ, लिख दे तो इस तरीके से premium, all right, I think premium, all right, now, ठीक, premium, इससे किसे आप लिख सकते हो, तो यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ, refresh करता हूँ, कैसे आपको mobile number, email and perfect, business, premium, and then we have a personal perfect, इतना हो गया, now we have a text area also, आपको text area लिखना, इसको close करना है, आपक कितने कॉलम चाहिए, मुझे चाहिए सिर्फ 5 नहीं, मुझे चाहिए 10 कॉलम, कितने रोज चाहिए, मुझे चाहिए सिर्फ 5 रोज, ठीक है, कॉलम मतलब horizontally, रोज मतलब vertically, तो आपको कुछ स्थिर्गे से यह दिखाई देगा, all right, ठीक है, and एक चीज नोटिस करने वाली बा आप कॉलम को बढ़ा दू, थोड़ा कम से कम 15 कर देते हैं, और यह देखने वाली बात है कि आज जाना चीत है, यह छोटा दिखाई दे रहे, रोज हम बढ़ा देते हैं, थोड़ा लेट से इसको मैं कर देता हूँ 10, all right, यहाँ पर में जाता हूँ, all right, रोज बहुत हो गया, इक काम करते हैं, इसको मैं 5 रहने देता हूँ, कॉलम बढ़ा देता हूँ, कॉलम कर देता हूँ 30, now मुझे जासाची आप मिलना ही चे, perfect, अब अच्छा दिखाई दे रहे, so guys, इतना complete हो चुका, आप मैं आप लोग को एक और चीज दिखाना चाहूँगा, वो यह कि आप मैं से बहुतों ने बहुत बार दिखा होगा, कि यहाँ पर लिखा आता है, enter your password, इस तरी किसे, ठीक है, by default लिख के आता है, तो वो कैसे आता है, अगर मैं टॉप पे जाओ, यहाँ पर अगर मैं आप को दिखा हूँ, इस तरी किसा आपको लिखना है, placeholder, and यहाँ प placeholder attribute, ठीक है, इस तरी किसी इतना हो चुका है, text area हमने लिख लिख लिया, now again मुझे यहाँ पर BR tag उसका ना पड़ेगा, perfect, now, अब वे, क्या करते हैं, यहाँ पर मैं एक और paragraph tag लेखता हूँ, select, ठीक है, इस तरी किसे, select your gender, ठीक है, जेंडर सेलेक्ट करो, अब आपको मालू हमें gender में, इधर, या तो आपका male, या female, ठीक है, अब उसमें भी एक ट्रीक है, देखो, यहाँ पर input type आपको लिखना पड़ेगा, radio, क्या लिखना है, हमने देखा text, हमने देखा password, now we have a radio, ठीक है, यहाँ पर आपको लिख देना है male, इसको मैं कर लेता हूँ, copy, यहाँ प female, लेकिन एक problem है, मैंने male पे click किया, and then again, female पे click करूँ, दोनों के दोनों select हो रहे, but what I want, कि at a time, मैं अगर female पे click करूँ, तो male का uncheck हो जाए, and then, अगर मैं male पे click करूँ, तो female का uncheck हो जाए, लेकिन अभी तो दोनों के दोनों दिखाई दे रहे, तो वो कैसे होगा, guys, वो interview में पूछते, वो property, अगर आपको चीद, then, यह जो name attribute दिखाई दे रहे, उसमें आपको same नाम पास करना पड़ेगा, दोनों के दोनों में, so you have to write gender, same यही नाम को करो, copy और यहाँ पे प्रेस्ट कर दो, अगर, जितने भी radio type है, अगर उनका नाम same है, तो वो property automatic वहाँ पे आजा यहाँ में दोनों में से कोई एक ही select कर सकता हूं, और वो possible वहाँ, because मैंने यह जो name attribute दोनों में same value डाला है, अगर गलती से आप यहाँ पे genders लिख दोगे ना इस तरीके से, तो guys again वही हो गया, ठीक है, यह बहुत important है, interview में पूछते बहुत silly कोई से ने, लेकिन बहुत useful है अगें उसी तरीके से, guys, मैं अगर आपको बता हूं, ठीक है, यहाँ पर again, मुझे दो बार BR लिखना पड़ेगा, BR यहाँ पर भी BR इस तरीके से, इसको close कर देता हूं, और यहाँ पर मैं जाता हूं, यहाँ पर मैं क्या कर होगा, एक और P tag ले रहा हूं, और यहाँ पर मै नीचे दिखाई देता है, एक check box, so you have to write, इस तरीके से, simply check, and then box, all right, यहाँ पर अगर आप नेम दोगे, ना दोगे, चल जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको इस पर लिखना है, yes, I read it all, ठीक है, पढ़ लिया, मैंने सब, इस तरीके से, control as, save करता हूं, and refresh करता हूं, all right, now please read all the instructions carefully, yes, I read it all, मतलब मैंने पढ़ लिया, सब, इस तरीके से, आपने चेक कर लिया, all right, ठीक, इतना ही है, हमारे form में, and one more thing, that is your, input type equal to submit, अब आप submit करो, name में भी लिख दो, submit, ठीक है, और यहाँ पर value अगर मैं लिखता हूं, click, CLIC के click, and यहाँ पर अगर मैं refresh कर तो आप तो इप value में जो भी value आप दो के वो बाहर आपको दिखाई देगा, तो आपको submit लिखे perfectly दिखाई दे रहा है, and again, यहाँ पर गाईस, आप थोड़ा BR टाइग उस करो, ताकि वो बटन वहाँ पर चिपके नहीं, ठीक है, अब हमारा हम complete CSS course देखेंगे, So guys, कैसा अलागा HTML complete हो चुका है, and I really hope, आपने बहुत enjoy किया होगा HTML के part को, Now, अब हम complete CSS देखेंगे, लिकिन उससे पहल मैं आपको congratulate करना चाऊंगा, आपको congrats बोलना चाऊंगा, because guys, आपने dedication दिखाया, ठीक है, यही बहुत बटी चीज है, बस आप उसी तरिके से, आप CSS को complete देखें, Then हमारा 20-minute challenge आप जरूर देखेंगा, and आपको बहुत मजाने वाला है, Alright guys, now we will finally see CSS in one video, तो देखें guys, मैं आपको बता जता हूँ कि आज हम क्या-क्या cover करने वाले, तो सबसे पहले हम देखेंगे, what is CSS, ठीक है, And then हम देखेंगे, कि हम किस तरिके से CSS को अपने website में, हमारे web pages में उसको access कर सकते है, ठीक है, HTML के साथ, And then हम देखेंगे, ID and class, क्या होता है CSS में, हम देखेंगे, background properties क्या क्या है CSS की, Then हम देखेंगे, font in CSS, ठीक है, यह आप देख सकते हैं, यह पर यह font family font इस्ट है, यह सब हम देखेंगे, Then हम देखेंगे, text, guys मैं बता जयता हूँ, font और text, दोनों totally different है, आपको इसको एकड़म अच्छे से ध्यान में रखना है, Then हम देखेंगे, links, यह link बहुत important है, याद रखना, Then हम देखेंगे, border in CSS, Then we will see list, list भी बहुत important है, Then we will see box model, सबसे ज्यादा important है box model, Then we will see scroll bars, यह मैं आपको बता हूँँगा, Then we will see positioning, guys, position बहुत matter करता है, And then we will see G index, यह भी बहुत उन्हें उन्हें, दाउट पूश्यादा लेकिन यह आज सब क्लियर हो जाएगा, Then we will see float, Then we will see CSS display, डिस्प्ले बहुत matter करता है, Then at last we will see cursor and cursor के कितने types होते हैं, आज हम यह सारे topics को guys cover करने वाले हैं, And believe me guys, मैं सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं आपको यकिन दिलाता हूँ, आप इस वीडियो को enter देखे, Then आपको पता चलेगा कि यह इस वीडियो में आपको इतना कुछ सिखनी मिलेगा न, जितना आपको बागे के पूरे CSS के tutorial series में सिखने नहीं मिलता, उतना आज आपको सिर्फ मेरे इस एक वीडियो में सिखनी मिलेगा, ठीक है, तो चलेगा guys, शुरू करते हैं, All right guys, तो हम सबसे पहले देखेंगे, What is CSS क्योंकि यह सबसे important है, कि CSS आखिर क्या है, और हम क्यों इसको सिखना चारें, तो देखे, CSS का full pump होता है, Cascading, Style, Set, ठीक है, And then, यह CSS किसली उस होता है, यह यूज होता है, हमारे web document, ठीक है, हमारा जो web document है, उसको style करने के लिए, अब style करना, in the sense, जैसे अगर आप नय घर खरिटते हो, ठीक है, घर के अंदर की हिस्से को, आप क्या करते हो, कैसा interior designer आता है, पुरा color एकदम सजा दाजा देता, तो वो क्या कर रहा है, एक designer है, वो interior designer है, जिसका काम है, घर को decorate करना, उसी तरिके सा, आप एक front end developer हो, आप एक web developer हो, आप आपका काम है, कि आप जो ये website बना रहे हो, उसको कैसे attractive बना, उसमें कैसे color डारू, मनलब उसमें ऐसा क्या करूँ कि, जिससे वो एकदम attractive दिखे, stylish दिखे, तो वो सारा काम करता है, आपका CSS, and CSS का full form क्या है, cascading style set, बना भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है, and then last में ये जानना जरूरी कि, आखर किसने बनाया, और maintain कौन कर रहा CSS को, ठीक है, so देखे गाए CSS is created and maintained, बनाया भी और maintain भी, कौन कर रहा है, group of people, जिसको within the W3C, ठीक है, worldwide web consortium, call the CSS working group, वो उनको CSS working group बोल दी, तो W3C यही इनको create भी किया, वो उनको maintain कर रहे, तो देखे गाए, अब हम directly, अब theory पर ज्यादा नहीं जाएंगे, I know theory थोड़ा बोल लगता है, लेकिन theory जानना जरूरी है, इसलिए, तो अब हम CSS को कैसे use कर सकते, हमारे web page में, हमारे website के लिए, तो उसके तिन तरीके होता है, तो there are three ways of inserting a style set, पहला है external, second one is internal, and then third one is inline, तो चले गाइस, अब हम directly हमारे code editor में चलते है, आप देख सकते हो गाइस, मैं कौन सब एडिटर उसका रहा हूँ, sublime text editor, ठीक है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके उपर मैंने already एकदम detail वीडियो बना है, जहाँ पर मैंने सिर्फ आपको कैसे इसको install करना है, वो ही नहीं, मैंने इसमें सारे plugins कैसे add करना वो भी बताया है, तो वो सब का link आइस में यहाँ टॉप पर आपको दे दूँगा, आप उसको click करके एक बार जरूर देख लिजे, एंद मैं आपको एक बार folder structure दिखा देता हूँ, यह देखिए, मेरा एक folder है, जिसको मैंने ओम नाम से रखा है, .html, it means मेरा यह html का file है, एंद अगर आपको css use करना है, तो आपको उसका extension लगाना पड़ेगा, .css for external file, internal और inline में आपको दिखाता हूँ, ठीकिए, और यह बाकी तीन images से, तो folder structure simple इतना ही था, ठीकिए, तो आप हम directly हमारे text editor पे चलते, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि, हम externally किस तरकी से css को use कर पकते हैं, तो देखिए, सबसे पहले मैं लिख रहा हूँ html, ठीकिए, इस तरकी से मैंने all right perfectly लिख लिए है, तो guys मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, simple सा एक heading ले देता हूँ, जहां पर मैं लिखता हूँ, simple से welcome to my channel, ठीकिए, इस तरकी से मैंने लिखा, welcome to my channel perfect, इसको मैं copy file path करता हूँ, मैं आपको इसको run करके दिखा देता हूँ, ठीकिए, तो इसको मैंने, देखिए क्या क्या, copy file path कि, run किया, तो welcome to my channel, इतना perfect आया रहा है, ठीकिए, तो CSS के थुरू, हम इसको एक बाद color change करके, मैं आपको दिखा देता हूँ, पहला हम use करेंगे external, ठीकिए, तो external के लिए, यहाँ पर मैंने आपको order है, तो आप देख सकते हम style.css के file पर आचुकिए, तो देखिए, हमें external अगर use करना है, ठीकिए, तो सबसे पहले तो आपको यह जो style.css हमने लिखा है न, इसका link यहाँ पर हमें set करना पड़ता है, तो देखिए, मैं क्या लिखूंगा, li, n के link, ठीकिए, जहाँ पर rel relation के है, style set, and then type, उसका type क्या गया है, वो एक text है, जो कि एक CSS का file है, तो basically वो हमें से text ही रहता है, और उसका file कौन सा है, वो CSS, इसलिए हमने लिखा type क्या है उसका, तो basically text forward slash CSS, और यह hyper reference है, यह hyper reference के हमारा guys, style.css, हमें यहाँ पर लिखना है, so we will write style, ठीकिए, इस तरीकिए हमने लिखा style.css, ठीकिए, पॉफेक्ट, और याद रखो कि आपको depend करता है कि आप अपना file कहां रखे हो, ठीकिए, तो मेरे तो देखे, एक ही folder के अंदर HTML का file भी है, और CSS का file भी, इसलिए मैंने directly style.css लिख दिया, control s save, अब देखे, यह जो h2 है, ठीकिए, इसको हम directly access कर सकते है, ठीकिए, इसको मैंने क्या लिखा, मैं देखे, सिर्फ लिखता हूँ, color, अभी हम देखिंगे, एक color क्या है, तो color मैं लिख देखता हूँ, ready, सिर्किए, control s save किया, मैंने, ठीकिए, मैं browser पर जाता हूँ, all right, यह मेरा browser, इसको मैं जैस से refresh करूँँगा, 3, 2, 1, boom, guys, से देखे, कितना simple मैं zoom कर देता हूँ, यह देखे, color change हुई गया, तो guys, यतना easy access है, ठीकिए, हमने external देख लिया, अब इसी कोई मैं internal करके दिखा था, कि हम इसको internally कैसे उसकर सकते, ठीकिए, so, इसको मैं agities रहने देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ, comment, ठीकिए, all right, मैं आपको comment दिखाऊंगा, बाद में, लेकिन अभी आप देख लिजे, ठीकिए, तो हम पहले internal देख लेते, यह था हमारा external, तो इसको मैंने comment कर देखे, फिर से perfect, ठीकिए, तो internal करने के लिए, आपको याद होगा, अगर आप java script करते हो, हम वो script tag के अंदर लिखते, अगर आप CSS उसको लिखना है style tag के अंदर, किसके अंदर लिखना है style tag, तो style tag लिखा, type equal to text यह लिखनी की जोत नहीं है, आपके browser इतना advance हो चुका ना, उनको समझ जाता है style लिखा है, मतलब यह है, तुम्हारा CSS simple, समझ रहो, तो मैंने style tag लिखा, अब मुझे क्या करना है, जो मैंने यहां पर लिखा था, ठेक है, इसको मैं uncomment करके, इसको copy कर लेता हूँ, यहां से, और यहां पर इसको मैं चिपका देता है, तो आप देख रहे हैं कि इसका थोड़ा format सही नहीं है, मैं आपको समझ जाएगा कि, एक्टर में मैंने s2 select किया है, जिसको मैंने color दे दिया, but instead of red, आप मैं दूंगा इसका blue, ठीक है, इस तरके से मैं लिख दे blue, तो यह जो मैंने use कर आओ, मैं internal use कर रहा हूँ, नाम सी पाता चल रहा है, external मतलब file के बाहर, जिस file पर मैं काम कर रहा हूँ, उसके बाहर external, जिस file में मैं काम कर रहा हूँ, उसी के अंदर अगर मुझे use करना है, so internal, so मैंने लिख जाए color blue, मैं यहाँ पर जाता हूँ, इसको refresh करता हूँ, color blue, no problem, अब हम देखते, इसको inline कैसे कर सकते हैं, तो पहला तो था हमारा internal, sorry external, दूसरा था internal, third one is inline, तो गैस, इसको मैं copy करता हूँ, ठेके, देखे, हमने क्या क्या style tag लिखा है ना, यहाँ पर इस तर्के से, आपका वो जिस element पर आप work कर रहे हूँ, समझ रहे हो, यह h2 एक tag या वो लिख दीजे, color equal to blue, अब instead of color में यहाँ पर लिख दूँगा green, ताकि आपको पाता चले कि actual में वो इसके कारण नहीं हो रहा है, इसको मैं comment कर देखा हूँ, perfect, तो यह होता है inline तरीका, ठेक है, इसको मैं जैसे refresh करूंगा, boom गाई से, welcome to channel, my channel, थापर technical channel, ठेक है, तो इ इस तरीके से हमने गए, तिन तरीके देख लिए, अब हम हमारे वापस इसमें चलते है, हमारे powerpoint में और देखते है, second क्या है, alright, दूसरा है, CSS, ID and class, and believe me कैसे बहुत simple है, ID कभ उसकरना है, तो देखे, ID आपको तब उसकरना है, जब आप किसी एक single या एक particular element को access करना चाहते ह समझ रहो, जैसे अगर 10 लोग खड़े, 10 में से 9 एकदम लंबा है, एक सबसे छोटा है, समझ रहो, तो आप छोटे वाले को ID देजिए, बाकि 9 को class देजिए, वो 9 को 9 एक जैसे property हो सकती है, लेकिन जो छोटा उसका थोड़ा अलग property होगा, थोड़ा फुर्तिला होगा, है क तो इस तरगे से एक ID बोले तो एक सिर्फ एक सिंगल और एक पर्टुकलर इंदर से एक यूनिक होन अची बंदा वो, यूनिक हटके या, हटके वाले बंदे को ID देदो, तो ID उस पर सिंगल और हटके लोगों के लिए, classes मनलब जून, जो जून बना क्याता है न, जो मनलब मिलता जूलता, almost similar properties हो, तो उनको class देदो आप, समझे लिए, तो इसको अभी हम देखते है, तो अब हमारे वापस code editor पर चलते हैं, इसको मैं थोड़ा कम जूम कर देता हूँ, and I believe आपको clear दिख रहा होगा, तो मैं क्या करता हूँ, इसको मैं external use कर लेता हूँ, इसको मैं external use ठीक है, गाइस, देखे, यह बहुत simple and easy है, तो सबसे बहले गाइस, हम id देखते, ठीक है, तो आप देख सकते हूँ, मैंने एक h2 tag लिया हुआ है, ठीक है, तो देखे गाइस, मैं क्या करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, यह inline जो मैं use case को मैंने हटा दिया, ठीक है, पॉ बस मैं आपको यह बाताना चाहता हूँ, कि id आपको unique के लिए use करना है, फिलाल अभी मैं इधर पर unique नहीं लिखने वाला कुछ भी, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, लिकिन किसी एक को बहुत सारे जुड में करें, अगर एक अलग दिख रहा है नो, उसको id देता हू दोनों का काम एक ही है, लेकिन अगर आपको id वाले को access करना है, you have to write hashtag, आपको hashtag लिखना जरू लिए, hashtag my first id, इसको मैं copy करता हूँ, यहां पे इसको मैं paste कर जाता हूँ, अब भी जो मैंने इसके साथ किया था, सिम हो ही मैं आप वापस करने आला हूँ, color change कर दूँगा, ठीक ठीक है, पिंग कर दिया मैंने, और तो मैंने क्या लिखा, यह id यूज करा हूँ, तो मैं ब्राजर पर जाता हूँ, इसको refresh करता हूँ, बूम गय से देखे, pink color हो चुका है, ठीक है, अब मैं class दिखाता हूँ, ठीक है, इस तर के से class लिखा, और ठीक है, अब यह जो id लिख होगे, यहाँ पे hashtag, ठीक है, लेकिन अगर आप class use करते हो, so you have to write dot, समझ रो, यह access करने के लिए, तो आप इस तरीके से access कर सकते हो, समझ रो, मैंने आपको पहले दिखाया था कि, अगर आप कोई भी element है, html का, उसका आप directly h2 लिख दीजे, कोई problem नहीं, लेकिन class दे रहे ह तो अब यहाँ पे अगर मैं refresh करूँगा, देखें, यह लो हो चुका है, तो मैंने आपको कितने अलग-अलग तरीके से दिखा है कि हम कैसे CSS को apply कर सकते है, ठीक है, all right, apply तो तो तीनी तरीके से कर सकते है, लेकिन कैसे आप उसको access कर सकते है, element को, हम html के, ठीक है, perfect, तो हम हमने क्या देखा, guys, classes भी देख लिए, id भी देख लिए, अब हम वापस हमारे powerpoint पर चलते है, और देखते है कि क्या है दूसरा, ठीक है, तो देखे, classes and id देख लिए, all right, यह बोल रहा है background property, guys, background property बहुत matter करता है, ठीक है, तो देखे, background property देखने से पहले आप भी आपको मै दिखा रहा था color, ठीक है, तो लेकिन आपने notice कहा है कि मैं color में क्या use कर रहा था, एक particular value, color का नाम, लेकिन हम hexa value भी use कर सकते है, जो कि basically six digit के होते है, और वो होता है from zero to f, it means zero to 15, zero से 15 की इतना section हुआ की नहीं, ठीक है, तो उससी तरह के से guys हम hashtag hex value भी लिख सकते, and rgb value, it means red green, blue, तो basically इसकी 0 से 255, 0 से 255, 0 से 255, तो ये होता है rgb, तो color कौन तीन तरीके से use कर सकते है, करने के तरीके बहुत है, but mostly हम या तो color का नाम directly देंगे, या तो उसकी hexa value, या तो rgb format में, तो आप हम background property देख लेते हैं, and background में कौन कौन सा वो हम देख लेते हैं, चले guys, यह देखिए, मेरा ये हो चुका है, html का file और ये मेरा css का file, तो देखे, सबसे पहले में क्या करता हूँ, आपको background दिखा जाता हूँ, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, guys, मैं एक div ले ले लेता हूँ, पावफेक्ट, तिके इसको मैं class दे देता हूँ, background, back image लिग देता इसको मैं थोड़ा सब ऐसा कर देता हूँ, ठीके पाफेक्ट, तो class का नाम लिखना है, इसको मैंने इस तरिके से लिग देता हूँ, तो सबसे पहली property है background color, ठीके, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे width, तो देखे, guys, ये भी आपको नया सेकनी मिल रहा है कि background, आप CSS में भी आप भी mobile में देख रहे हो, ठीक है, या आप desktop में देख रहे हो, या आप LED TV, कहीं पे भी देख रहे हो, तो आपका जो ये आप देख पार हो ना, वो 100VH कहलाता है, समझे हो, all right, 100VH मतलब ये ये वाला इससे ये देख पहले, top, ये bottom, यहां तक जितना ये इससे ये 100VH कहल जाता है, ठीक है, मन दब total पूरा का पूरा height, view height आप इसको बोल सकते हूं, perfect, इतना मैंने लिख दिया गाईस, इसको मैं, ये वा perfectly करता हूं, यहां पर इस तरके से ठीक है, तो ये हो चुका है, इतना, ठीक है, all right, height हुआ, width हुआ, इसको मैं control as save कर देता हूं, यहां पर, perfect इसको मैं control as save कर देता हूं, तो सबसे पहले हम देखने वाले background में कौन सा है, background color, ठीक है, so background, इस देखिए, आप देख सकते हो, background color, आपको इस तरके से लिखना है, इसको मैं थोड़ा सा, guys, आपको perfect दिखाए, इस तरके से कर देता हूं, so background color, guys, मैं क्या दूंगा, इसको background color मैं देता हूं, green, perfect, इस तरके से मैंने background color दिया, मैं browser पर जाता हूं, इसको refresh कर देता हूं, boom, guys, इसे देखिए, background color देखा, हमारा background color set हो चुका है, ठीक है, so इस तरके सा हमने इसका background color set कर दिया, अब चाहता हूं, background color ग्रीन नहीं, अगर आपको चाहिए blue, so आप simply blue लिख द दिखाए दे रहे देखो, white color का मुझे board margin दिखाए देखाए दे जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रहे है, समझे हो, आप इसको padding भी कह सकते हो, हम आगे difference देखेंगे, क्या होता है, margin क्या है, ये padding क्या है, तो सबसे पहले अगर आप कभी भी अपना website बनाते हो, आप आपका पहला काम होना चीए, ये universal operator, strict, ठीक है, तारा कोजी बोली है, आप इसको, आपको क्या रिखना है, simply guess margin, आपको लिखना है margin, इसको देना है 0, I mean 0, मनले margin मुझे बिल्कुल चाहिए नहीं, padding आपको देना है 0, perfect, आप आप आगा इसको मैं यापर रिप्रेस करेंगे, बूम गाइसे देखिए, जो हमें space देख रहा तो वो नहीं देख रहा है, water में आपको देख रहा होगा, वो Excel में देखने का region है, कि मैंने PPT on करके रखावा, तो उसके कारणों देख रहा है, तो अभी extra margin था, वो आप हमें नहीं देख रहा, तो इस तरिके से हमने background का पहल एक image को add कर सकते हो, तो इसको मैं पुरा completely full कर देता हूँ, था कि आप लोग को एकदम perfect दिखाए दे, ठीक है, इस तरिके से देखे गए, यहाँ पर आपको क्या करना है, एक space देना है, ठीक है, space देके उसको single code की अंदर लिखना है, तो गैसे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आप clear देख सकते हूँ कि मैंने तीन images ले रखा है, logo, photo and photo to, ठीक है, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले एक logo करके image ले रहा हूँ, ठीक है, logo dot आप देख सकते हूँ, png format में, इस तरिके से मैंने ship, आप यह दूसरा property उसको जो कि background image, basically वो background में हम image set कर सकते है, background color से color set क तो इहाँ पर मैं जाता हूँ, ब्राजर पर इसको मैं run करके दिखाता हूँ, यह देखे, इसको मैं 100% कर देता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हूँ, एक image, 2 image दिखा ही दे रहा है, लेकिन एक क्या करता हूँ कैसी कमेंट कर देता हूँ, यादर को comment कैसे करना है, आपको क् forward slash and strict फिर वापस strict and forward slash तो आप समझ लों कि forward slash अरे टारा टारा forward slash बस खब्तम नहीं तो shortcut में आपको बता देता हूँ control और question माझ दबाऊ गए तो यह automatic हो जाता है ठीक है ओर राइट इसको मैं आप refresh कर देता हूँ इसको मैं छोटा कर देता हूं तो आप एक चीस नोटिस की जाएं क्योंकि यह बहुत इंपोर्टेंट है यह मेरा एक इमेज है इमेज की साइज कम है कोई प्रावलम नहीं लेकिन वह रिपीट हो रहा है अज देखें यह आला यह वाला यह क्या एक होरिजोंटली रिपीट हो कड़ च्रव्ड़ च्रकेट थिक है सो देखें राइस बैग्रावं रिपीट कुई सिरकेशलिकी आपको बैंग्राउं रिपीट सब्सेपर रिपी 2sk वेल्यव रीपेट इसको अगर मैं रिप lên लुक्तन वी रिख दिस्ति श्रकष्ति और लेकिन अगर आपको रिपीट नहीं चाहिए tiag आहीं और कितना को तो कैसी यह तो क्या लिखो गया है, अब ये रिपीट करेंपो उने पर लाइन की तरह यह देखे बूम कैसेके इसको हम बोते हो रिपीट अफमें इसे बहुत तो देखा हो गारे रिपीट टेखी तो जी तुरेटे लेकर आपको कंपुजिए नावगर भाई यह क्या होता है देखोगा इसको फिटना सिम्पल होता है ठीके इसको मैं रिफ्रेस्च साइज बहुत मैटर करता है ठेके लेकिन यह बोनस हा बैग्राउंड साइज जो नहीं वो बैसिकली स्री में आया है हम क्या पड़े स्री या अधर को स्री अला गया स्री लेकिन यह बोनस के लिए मैं आपको दिखा रहा हूं कि अगर आपको परफेक्टली एकडम सेंटर में यह सिर्फ एक इमेज को दिखाना है लेन आपको बैग्राउंड साइज लिखना इसको रिफ्रेस करें पाउफेक्ट यह देखिए मेरा इमेज छोटा है इसलिए वो थोड़ा फट गया लेकिन एक्चल मैं उसने पूरा का पूरा स्पेस लिया ना तो मुझे बर्टिकल में को स्कूर बाल दिखा है ना होरिजोंटल में को स्कूर बाल दिखा है तो एक लाइक बनता है इसको ठीक है और राइट इतना वहाँ मैं वापस जाता हूं इसको मैं कमेंट कर दूंगा क्योंकि यह CSS3 की प्रॉपर्टी लेकिन आप में से बहुत हो नहीं देखा हो का पैरेल वेबसाइट बीसिकली वह कुछ नी एक बैक्राउंड ठीक है एक अटेचमेंट करके प्रॉपर्टी है बेगराउंड अटेचमेंट यह अंदर ही आता है तो बस आपको क्या लिख देना गाई फिक्स बैक्राउंड एटेचमेंट फिक्स्ट लिखना है सिम्पल लेकिन से प्लिखने से काम नहीं चलगा याद आखो बैक्राइच में काम कर रहा हूं यह मेरा बैकि मेंज इधर है तो आप इसके नीचे में एक परग्राफ ले लेता हूं इसको मैं डमी टेक्स देटाओ ठीक है देखिए इसको मैंने किया बंद पाउफेक्ट इसको यहां से मैं यह यहां पर जाता हूं रिफ्रेस करता हूं तो मेरा इमेज होने वाला है फोटो ठीक है फोटो करके यह लोगों को अटा जेता हूं अब एक चीश नोटिस कीजी तो आप देख सकते हो कि इसको कुछ इस तरीके से देख रहा है क्योंकि मैंने इसको बहुत ज़्याद जूम किया तो इसको मुझे पॉफेक्ट करने के लिए बैग्राउंड साइस का यूज करना पड़ेगा तो इसको मैं वापस अनकमेंट करता हूँ लेकिन मैं आपको यह बाताना चाहूंगा कि यह CSS 3 की प्रॉपर्टी है यह हम मैं आपको पैरेलाक्स वेबसाइट बनाना सिखा रहा हूँ यह देखिए इस वीडियो में आपको पैरेलाक्स वेबसाइट में दिखा रहा हूँ ठीक है तो मैंने बेसिकली क्या लिखा कि मेरा जो इमेज यह 100 और यहां पर नीचे यह दिखाए देरा आपको दिख भी नहीं रहे इसको में जूम करता हूँ आपको पैरेलाक्स वेबसाइट बन चुका है इसको मैं नीचे कर रहा हूं यह दिखिए इमेज अपने जगे पर यह मेरा टेक्स्ट उपर जा रहा है जात जिकाओ इसमें है वाफश क्या करता हूं इसको disat कॉom अब मेरा टेक्स्ट जाएगा इसको कम जुम पाफेक्स यह देखिए जाद देख पाई है यह देखिए इमेज इमेज मेरा टेक्स्ट उपण नीचे ओर लेकिन इमेज उदर ही है तो इसको हम बोलते पैरलेक्स वेबसाइट अब आपको इसमें एक और जाद दिखाता हूं कि यह कि मैंने देखिए जो मेरा सबसे नीचे वाला डिवुस का मैंने लास का नाम चाहिए करके बैक इमेज वान किया है तो इसको मैं पर जाद देखिए इसको जैसे मेरा टेक्स वेट अपर जाएगा ना देखिए बूम गाइज आप देख पार हो देखो इमेज कैसे जहां पर एक image के उपर दुसरा image आ जाता है और text उसके भी उपर आ जाता है So this is called parallax website और I guess तो हमारा जो background property था वो complete हो चुका है Now we will directly move to our font की property ठीक है So font के अंदर कौन कौन सी property उसको देखते हैं सबसे पहले इस देखें background हो गया अब हम देखते हैं font की property ठीक है font style मतलब आप उसको कैसे करना है italic करना है या oblique करना है font variant मतलब आपको इसका ठीक है एक ही रहता है ठीक है font variant इतना matter नहीं करता है वो मैं आपको दिखाता हूँ small caps रहता है and then font size यह एकदम important गैस मैं आपको बताते हैं तो सबसे ज़्याद important है font family font size and font weight यह font style तो नकली है ठीक है लेकिन मैं सब आपको करके दिखा तो देखे font family क्या है मैं आपको font family direct करके नहीं दिखाऊंगा direct आपको online कैसे आप ले सकते वह दिखा तो देखे यहां पर आपको जाना है Google font में मैंने आपको बोला गाइस आज आज आपको एक video में सब कुछ सिखनी मिलेगा ना जो बाकी के पूरे series में नहीं सिख पाऊगा ठीक है तो देखे Google font लिखा मैंने simple आपको भी Google font लिखके पहले वाले पे पूरे क्लिक करना है तक ऐसे मैंने Google font क्लिक क्या और मैं एक काम करता हूं मुझे और कौन सा ही मैं कौन सा आप फूरेशवी ले लेजीए अब ऐसा कुछ नहीं है एक काम करता तो यही ही ले ले तो क्या है नोटेवल टीक है क्ल़के नाम भी नोटेवल ठेग इसको ही लिए तो आज आप ये भी सिक्रों कि कैसे हम ऑनलाइन दुसरा गूगल पॉंट यूज कर पकते हैं तो इसको मैंने कॉपी किया कि मैं आपको यादर को लिंक हमेशा है टैक के अंदर ही लख रहा है आपको कहा रखना गाइस है टैक के अंदर तो आपने जो पहले मैं यहां पर दे दिया है ठीक है इसको मैं कॉपी पेस्ट करता हूं यह जो इमेज को हटा देता हूं मैं इसको भी मैं ऐसे हटा देता हूं और यह जो इतना लंबा चोड़ा लिखा नहीं यह मुझे नीची मैं सिंप्ली चाहता हूं कि आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत ही मेरे चानल में रहिए वोलग में आलेख ओणले रूठीन आंगे मैं ने पेस करते रों कभी मैं कभी तो आएगा समझ रहो ये इस विलेकर पारग्राम है शुच्य mogę आपको दिख रहा हीzent क्योंकि मैंने बहुत कम कर दिया था इसको इस पेस और यहां से भी मैं एक्स्ट्रा इसपेस आठा देता हूं इसको फ़हाँ सब्सक्राइब जूम कर देता हूं देखें गैस है यह जो इतना सारा वे आमने लिया इसको अठा देता हूं लेकिन उपर वाला रहने दिजिए सो आईडी को यूज़ करने के लिए हैस्टेग वो आईडी का नाम इस तरीक से फॉर्ट ठेक है यहां पर देखेंगा इस इन्हों ने एक और दिया है फॉर्ट फैमिली तो बेस के सब कर आप का अपने मैंने कौनसा फॉंट लिया था यह वाला देखेंगा इसका फायदा है कि small caps करके तो यह आपका जितना भी छोटा वाला लेटर है उसको वो capital में कर देगा लेकिन छोटा वाला capital I mean ये देखे पहले से capital ले लेकिन इसको मैं refresh करूंगा देखा क्या हुआ ये capital में ही है लेकिन उसका size reduce कर दिया उसकी जो actual size थी वो कम कर दिया ठीक है तो font variant होता है ये दूसरा देखा हमने we will see font size ठीक है font size लिखने के भी बहुत सारी तरीक है आप pixel में दे सकते हूँ ये में दे सकते हूँ REM में दे सकते हूँ ठीक है गाइस तो मैंने ओल्रेडिट की उपर वीडियो बना है मैं लिंक उपर दे दूंगा आपको तो हम क्या करते हैं इस 2 E M लिख देता हूँ सो बेसिकली 1 e m equal to 16 Megapixel 1 e m is equal to 16 Megapixel स्वारी गाइस Megapixel नहीं यहाँ Pixel only Megapixel दो मोबाइल का कैमरा ठीक है Megapixel नहीं ठीक है इतना आपको याद अखना कि 1 e m is equal to 16 इसको मैं 100 कर देता हूं कुछ सिर्गे से दिखने वाल है ठीक है 100 में लेकिन ठीक बड़ाई ठीक है तो हमने क्या देखा हमने देखा अब शलता है font family font variant ठीक है थाइस font size देखा नब विल सिसपोंट स्टैल राव देख सकते फॉन्ट स्टैल को बैसे क्लिए इटलीख सकते हो इपक्रिक होगे इसको रिफ्लेश करोगे तो देखे ई-टैलीक होगी आये तो यह होता है तो आप हम देखते हैं तो यह देखें बहुत सिंपल आप यह आप समझ लोगी पता किया है समझ रहो मैं अगर आप आपने सपोज एक नया घर ले लिया ठीक है अब आपको उसको कलर करना है और आपके पास कलर के डबे भी रखे और किसने बोला कि भाई मुझे एक आपको र पर आपको ही यह यह रखना है कि रेड कलर मतलब क्या अगर आपको इन्हीं मालुँ आप रेड के ब्लैक कलर उठा लो कि तो बस हमें अल्रेट करना है तो फॉंट स्टाइलीडिक हीने अब मुझे फॉंट उसको बड़ाना है बॉल्ड करने सो फॉंट वेट के लिए हो ता सा उपर से और बोल्ड हो गया यह ठीक है तो यह होता है बोल्ड ठीक है आप इसको चाहिए तो ऐसे 500 भी लिख सकते हो आई मिन आपको यह सिर्फ वैल्यू देना है 100 टू 900 इसको मैं जैसे रिफ्रेस्स कुंगा देखे गाइस पतला हो गया इसको मैं 100 कर देता हूं ठीक है तो सीलेटे को मैं कुछी दूसरा फॉंट ले लेता हूं यह ङगर आपको फॉंट यूज करना तो इसкі नीचे जो यहाउपड फैमिली करना है आपको font family को मैंने किया copy आपको style और सेसेस पर जाके खाले उसके बद्दे ये वाला font family रख देना perfect देखे अब अगर इसको मैं refresh करूंगा guys तो आप देख सकते कि ये इसका धांचा चेंज हो चुगा ये देखे कितना perfect दिखाए रहे ठीक है तो हमने font में क्या क्या देखा गाइस हमने देखा font family font variant size style weight weight आप bold lighter नहीं तो आप 100 से 900 के बीच देख सकते हो ये 100 है ठीक है 100 से 900 के बीच आप देख सकते हैं इतना पतला अब सबसे maximum जाता है 900 900 में जैसे कर दूंगा आप देखते हैं तो ये होता है font family टीक है तो आप हम देखते हैं कि font के बात क्या आता है हमारा font के बाद text मिलेप में text बहुत simple है और बहुत को confused हो जाता है कि font क्या है text मतलब ये पूरा का पूरा जो आप लिख रहे हो वह एक यह एक प्लॉट कहलता है टेक्स्ट मदलब यह एक टेक्स्ट मुं स्मझे सो अप सिंप्लिय के लिए कैसे क्या कर सकते है इसको मैं हटा da मुत इता हूं चीज़ से पॉटेक्ट और गया है आपने सिज़ किया गए है यहां फेर मैं इसको close नहीं कहा तो उसके बावज़द भी यह perfectly चल रहा है उसका reason यह था कि नीचे कोई दूसरी property नहीं थी अगर कोई दूसरा property होता ना वो false error आजाता है कभी यह mistake मत करना आप अब भी आपने देखा ना वो तो लग अच्छा था कि नीचे कोई प्रॉपर्ड नहीं थी कभ इसको text CSS तो हम text के साथ क्या क्या कर सकते तो वापस back to normal जाता हूँ यहां पर जाता है इसको मैं एक बार रिफ्रेस्स कर देता है तो देखेगा है हमारा text कुछ इसको कैसे normal देखने वाल है ठीक है तो इसको मैं as it is रहने देता हूं और एक काम करता है इसमें यह जो text मैंने लिया है ना उसको मैं रहने देता हूं I mean जो font family उसको मैं रहने देता हूं वो अच्छा दिखाई देरेक्च्वल में है कि नहीं बाइडिफॉल्ट वाले से तो अच्छा ही दिख रहा है तो इस text वाले को मैंने किया copy यहां दर को वह एक आईडी है तो आईडी के लिए हैस्टेक टेक्स्ट तो यहां पर मैं जाता हूं इसको मैं copy करता हूं बेसिकली font family मैंने copy किया ठीक है यहां पर गया उसको मैंने इस्टर की से चिपका दिया तो बेसिकली यह मैं text वाला नहीं है यह font की property है लेकिन बस look अ text के अंदर आता है तो आप लिख दीजिए इसको मैंने लिख दिया रएड अब सिंप्ली इसको मैं refresh करूंगा इसे देख इसका color हो चुका है red ठीक है दूसरा आता है इसका ठीक है यह पहला तो होता है red दूसरा आता है letter spacing करके तो basically letter spacing मतलब क्या यह देखो यह L है इसको अब लेटर spacing मतलब यह देखे W और E के बीच में difference आ जाएगा जैसे मैं लिख देता हूँ गाई 5 पिक्सल कुछ ज्यादी हो जाएगा तू देखे अब देखे आपने M और Y के बीच टी और O के बीच तो यह होता है letter spacing उसी तेरके से हम क्या कर सकते word के बीच में भी spacing कर सकते वर्ड मनलब यह वेलकम पूरा एक वर्ड है माई एक वर्ड है तो वेलकम और माई की बीच की difference बढ़ानी हो तो आप देखे तो इसको बोलते हैं text की property ठीक है देखे एक direction भी होता है समझे तो direction मैं आपको क्या लिखना right to left आर दिये सो बिस्क्री राइट टू लेट जैसे रिफ्रेस करूंगा यह दिखे गए इसको कम जुम कर देता एक सेकंद यह देखे आपने देखा क्या हूँआ बेसिकली right to left मलब right side से जा left side को तो यह right side से चिपक गए वहाई अगर right to left के बदले I will write left to right left to right लिखा इसको मैं refresh करूंगा बूम गाइस देखे कितना simple है अब देखे हो कितना simple है तो यह क्या बोटा बाई एक काम का left से होके right को निकल लेट से होके right को निकल रहा ठीक है तो हमने देखा direction word spacing letter spacing color and then आता है टेक्स्ट इंडेंट क्या है यह text इंडेंट ना इसके इंडेंट क्या होता है कि अगर आपको पैलेग्राफ लिखे आप लेटर लिखे तो पहला लाइन में वह थोड़ा से एक स्पेस देता है टैब देता है ताकि लगे हां यह बहुत सही लिख रहा है to the principle my name is यह फिर हम उसके निच सब्सक्राइब तो आप लिख से कुछ भी लेक्स से 10 पिक्षे लिखते इसको मैं रिफ्रेस्स कर देता हूं यह देखा क्या हुआ उस समय मैंने लिखा भाई लेप टू राइड जा उसके बहुत जुद भी मुझे डबलू की अरी एक काम करता हूं ज्यादत देता हूं इसको आप लोग को ज्यादा देखा है यह देखिए कम जूम करता हूं आपने देखा यह क्या है आप कभी भी कुछ भी लिखते हो तो क्या होता हमेंसा पैला लाइन का जो एक स्पेस रहता न तो आप टेक्स इंडेंट से उसका आप हासल कर सकते हूं ठीक है तो इस से यूज़ जो था टेक्स इंडेंट तो देखिए हमने कितना देखा बैग्राउंड देखा पॉंड देखा नाट टेक्स्ट टेक्स्ट इंडेंट देखा अब टेक्स्ट एलाइना टेक्स्ट एलाइन सेंटर लिख सकते हो पहले तो मैं लेप्ट कर देता हूं ठीक है इसको मैंने किया से जा रहा है ठीक है अब इस लेफ्ट को मैं कर दूँँगा राइट तो टेक्स्ट एलाइन राइट इसको मैं रिफ्रेस्ट करूँगा यह देखे गाई राइट साब आ गए ठीक है अब उसी तरह किसे अगर आपको एकदम पॉफेक्टली सेंटर में सही तो यूब राइट अगर अगर आपको लगे कि मैंने कोई मिय किया तो आप नीचे कमेंट कीजिए मैं इंडिविजुल टीप आप दे प्रोग्रामिंग जो मेरा सिरीज इस वे मैं उसको जरूर कवर करूंगा लेकिन बिलिब में काई यह सब प्रॉफेक्ट है तो देखे गाइस हमने इतने कवर कर चुका है ठीक तो टेक्स्ट के बाद क् दिखिए लिंक देखना आए वामें ठीक है तोब बैसेकलिए लिंक चार अपर्टी होती है इक होता हैatamente मडलब अभी तक है अपने उस पर इस पर क्लिक कियाए City अब दूसरे पेश पर विजिट चुकर तो वोगीजिटal हो चुका है हुबर मालब अब अभी आप देख ऑस वीडियो तो लंबा की जाता तो मैं आपको एक बार कोड दिखा देता हूं देखिए मैंने एक एंगर टैग में डेमो डॉट पे हाइपर रेफरेंस लिखा है उसके अंदर सिंप्ली दिस इस लिंक लिखा है तो यह सारा का सारा के सिर्फ दिस इस लिंक की उपर है क्योंकि द करूंगा ना सबसे पहले उसका कलर हो जाएगा येलो जब जब मैं उस पैसे होबर करूंगा उसका कलर होगा येलो मैं जैसे उस पर क्लिक करूंगा तो उसका कलर हो जाएगा ब्लू क्यूंकि अब वह एक्टीव हो चुका है ठीक हो जाएगा तो वह हो जाएगा एक्टीव यलू हो जाएगा उसके ख्लिक करने के समय उसका कलर ब्लू और एक बार क्लिक करने के बाद उसका कलर हो जाएगा ग्रिम के लिंक इतना ही हो ठीक है यह देखिए सबसे पहले मैंने बाता है अगर कुछ भी अविते कुछ पर विजित नहीं है इत्मिंस कलर रइड होवर करने पर कलर हो जाता है उसका यलो में जूम करो देखे अभी बहुत को कंप्यूस पता कि रहाता है वो यह सुचते बहुत यह एक्टिव का वोता है देखे एक्टिव म मैंने दिया थे demo.php अब हम वापस बैक जाएंगे इसको में रिफ्रेस्ट कर दूँगा ठीके आप देख सकते कि वह पेज उसको मिला ही नहीं इत्मिंस अभी वह अन्वीजिट है ते आई मीन इसका मतलब यह वाकिया हमें अभी तो कि ग्रीन कलर देखने नहीं मिला क्यों क्योंकि हमें उस पर विजिट किया ही नहीं तो उसके लिए क्या करना है यह इस पर में विजिट कर चुका हूं थापाटेक्निकल.com मेरे वेबसाइट पे मैं विजिट कर चुका हूं तो अब इसको मैं देमो.php के बतले अपना वेबसाइट का लिंक दिया दूँगा यहा होता है ले longest अब हम देखते दूसरे के अगई दूसरा है बॉर्डर इन सी इस बिलिप में बाडर वह कोई तो मैं आपको बतासमा सी थन बॉर्डर आप दी बॉक्स रिप्रेजेंटिंग एंड एलिमेंट सुड़ो आई में यह थोड लंबा हो गया लेकिन सिंपल में यह बता देता हूं कि जब भी आप कोई कुछ भी किसी पर भी वोक कर रहे हो तो उसका एक आउटलाइन होता है समझे एक आउटलाइन होता है तो वह इन सब को मैं हटा दूंगा तो इसको मैं हटा देता हूँ इसको मैं लेख देता हूँ इसको मैं लेख देता हूँ इसको मैं यहाँ खाली रहने देता हूँ कुछ नहीं मुझे लेना देना नहीं इसको मैं कॉपी करता हूँ ठीक है यहाँ याद है मैंने क्या लिखा था इ ना है dot just to access उसको मैंने क्या कर दूँगा एक विर दे दूँगा आप दे देता हूं गाइस कितना दो 500 पिक्सल ठीक है इसको मैं 300 पिक्सल पॉफेक्ट इसका मैं बैग्राउंड कलर हमने देखा आप याद होगा बैग्राउंड कलर हमने देख चुका है तो आविल कि रेड ठ ठीकें वापस आता हूं इसको मैं रिक्रे Barbara फारेक्ट देखिए अंरेट पिक्सल 100 कुछ स्थिर्क से दिखाए देर इसको मैं कर देता हूं refresh पाफ पेक्ड इसको बोलते हैं शिंपल एक बॉक्स लेकिन इसमें बॉर्ड्र तो कुछ था था यह नहीं तो बॉर्डर क्या होता है देखे तो गैस अब हम बॉर्डर देखते इसमें ठीक है तो देखे अब सिंपली याद रखो कि बॉर्डर की क्या आमने देखा बॉर्डर स्टाइल बॉर्डर कलर बॉर्डर विथ यह तीनों को आपको एक साथ लिखना ही पड़ेगा तब भी जाता हूं 5 पिक्सल बॉर्डर को बॉर्डर की जो चौर रही उसको कौन सा कलर देना है मैं लिख जता हूं ब्लैक क्योंकि यह रेड में ब्लैक पर प्रिक्ट दिखते है ठीक है और राइट एंड बॉर्डर का स्टायल कैसा मतलब किस टैप का बॉरर चीए आपको मैं लिख लोग व्यूर्ड लिखते है ठीक है और रहे थाम यह देखेंगे कितने टाप्स को थे मैंने कहीं लिखा बॉर्डर विद्फ फाइप पिक्सल बॉर्डर का कलर लिखा ब्लैक बॉर्डर का इस्टायल कर दिया इसको मैं जैसे रिफ्रेस कर भूम गाय से दिखें जूम कर द सब्सक्राइब कर देखेंगे तो इसका लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मेरे वेबसाइट पर आप वहां पर देख लिए कितने होते है टोटल ठीक है तो यह बहुता है बॉर्डर और रॉर्ड रॉर्ड रॉइट यह जो आपने इतना लंबा ल देखेंगे अब यह तीन जो लिखा उसका सिफ एक लाइन में भी इस तर्के से लिख सकते थे इसको मैं कर देता हूँ रिफ्रेस्ट आप देख सकते हो कहा है यह प्रपर्टी यूज नहीं हुआ क्यों हम चेक करते बॉर्ड फाइब पिक्सल सॉलिड डेस्ट और गैस कैसे होगा सालीड और देख दोनों के दोनों बॉर्डर के स्टायल है हमें सॉलीड तो ठीक है हमें मिलगा लेकिन बैफ वाला नहीं है तुछ थि हमें यहां पी क्या चिकुलर सो फास्ट वान इस स्टायल डॉस कालर कौन सा हमने चूज क्या से ब्लैक्पॉटर्ट तो यह तरी तो यह तो यह सोटन प्र्वाइट जहां पर यहां पर यह तीन के बतले में एक कर सकते है यह देखें गई टाके आपको इस सॉलिद नी चाहिए आपको डैस्ट छी ए ठीक आप डैस्ट लिख दीजे इसको हमें रिप्रेस्ट कर देखा ऑफ तो यह होता है बॉर्डर तेगे हैं है समने बॉर्डर देखं के आप हमारा दूस्ता क्या ठीक है और भी रिदे अब बॉर्डर रिडियस थी आप बसी फिरी के लिए लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ आपको कुछ नहीं गाना है आपको सिंप्ली बॉर्डर रीडियस लिख देना है अब आपको कितना चीज़ टैन पिक्सल लिख दीजिए आप देखें तो टैन पिक्सल एट मिन्स क्या होगा कि यह जो कोना दिखाई दे रहा कोने से 10 पि लेकिन साथ इसाथ उतना ही इंपॉर्टेंट भी है तो लिस्ट स्टैल टैप क्या करता है वो देख लेते हैं आपन उर्राइट इसको में भॉडर को इस तरी के से ठीक है अब यहाँ पर एक में एक लिस्ट ले लेता हूं ठीक है तो इसको मैं हटा देता हूं और राइट तो सबसे पहले घई हम unorder list देख लेते ठिके तो मेने युएल लिखा, युएल को मैं कर देता हूं यहाँ पर मैं simply लिख देता हूँ home इसको मैं तीन बार कॉपी कर देता हूँ, इस स壓 कापी हुआ है, कोई प्राप्लम नु KIM, हम इसको एक साथ कर लेंगे, इसको मैं इधर से कर लेता हूँ ठीक है इतना वाग इसको मैं अगर रिफ्रेस्ट कर दूँगा तो देखे आप देख सकते हूँ कि हमें कुछ इस तरी किसी दिखाई दे रहा है और एक्चल में या दरको जब भी आप लिस्ट लिखते हो चाहिए वो ऑडर हो या और लिस्ट उसका एक बुलेट हाइलाइट होता है मैंसे एक मारकर हमें दिखाई देता है यहाँ पर देख सकते हूँ मारकर नहीं दिखा रूप रिजन यह है कुछ हमने इसको यूवेल को कॉपी कर रहा हूँ है तो उसको चेंज करने के लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है list style type यह by default क्या है circle है आप चाहिए तो गैस इसको आप circle दे सकते हो ठीक है square लिखा मैंने अब दियान दी जाए इस पर दियान दीजिए इस पर बूम गाइसे देखे क्या होँआ इसका हो चुका भी है square तो यह होता है list style type जहां पर आप उसका style का type change कर सकते हो पहले circle था now it's called a square ठीक है तो गैस यह जो हमने देखा यह देखा on order के लिए now we will see for order list के लिए ठीक है तो इसको मैं as it is रखता हूँ यहाँ पर इसके नीचे में एक ले लेता हूँ जो की है for order list order के लिए आपको simply OL लिखना है ठीक है तो एक काम करते हैं सब हम पहले तो यह देख लेते की लिए कैसे दिखते है इसको मैं जैसे रिफ्रेश करूंगा बूम गाइस यहाँ दरको order list by default कैसे आता है 123 करके तो इसका भी आप आप लिस्ट टायल चेंज कर सकते हो तो उसके लिए देखो क्या लिखने लिस्ट इस्ट इस्टायल टायब अब देखो रोमन या तो अल्फा अब दोनों में से कर सकते हो लेकिन उसको बहुआ या तो lower लौपा अल्फा कर सकते हूं ठीक है इस 달et से लोवा इसको लिलेट कर दिख करता हुगा इसमें जैसे रिपरेश करूगा देखिए कापिटल हो गया होई है आफ अल्फा के मदले आप रीप्रेश करें अब लिखनान में रिप्रेस किया तो वान टू थ्री रोमन लेटर अब होई अपर के बतले गाईस आप इसको लोवर भी कर सकते इस तो यह होता है गाईस हमारा लिस्ट ठीक है इतना ही था लिस्ट में अब हम देखते क्या है दुसरा है बॉक्स मॉडल बॉक्स मॉडल बहुत इंपोर्टेंट मैं अब यह आपको बता देता हूं यह बहुत सिंपल है ठीक है और गाईस अब हम देखते बॉक्स मॉडल क्या होता है ठीक है तो देखे बॉक्स मॉडल के अंदर चार चीज़ा आती जो कि यह कंटेंट जो हम लिख रहे देन पैडिं बॉर्डर मैं आपको बता चुका हूं बॉर्डर यह वही है और मार्जिन तो हमें देखना है यह पैडिंग और मार्जिन क्या होता है कैसे एक दम आपका क्लेर हो जाएगा लेकिन आपको थियोरी बता देता है तो पैडिंग मतलब आपका जो कंटेंट है और जो आपका ब हम इसको practically कैसे कर सकते हैं सबसे पहले हम देखेंगे से बेस्ट पहले घाए मैं क्या करता हूं एक लेबल दे देता हूं। यूजरनेम हां इसले के से इसका नाम दे देता हूं। यूजर नेम पाफेक्ट यूजैयं दिया यहाँ मैं देता हूं इंपुट टाइप तेक्स पॉफेक्ट दूंगा और इसकोडे पॉक्स canada लाष ह्वाटोग डास अंम बॉक्स बोने देता हूं फिर से विंडों व्त घ्यता हुं गाइस इसको मैं पॉर हंड़ेट पिक्सल पॉफेक्ट ठीक है तो कुछ यह इस तरगे से दिखने वाला है 100% में जो की मेरा यूजर नेम यहां पर गाइस मैं आपको बता देता हूँ इससे दिखां लेकिन मैं था एक काम करता है इसका हाइड में 200 पिक्सल कर देता हूँ ठेक है ताकि मैं इसको जूँम कर रहू तो ये عएकिशो कर दो डिखें यह ठेक्सार्ट में कु attentकत यह और kg है कि जो मैं यह थापा टेक्निकल लिख रहा हूं ठीक है आपको बस उस पर ध्यान देना है और यह ध्यान देना है कि यह जो T है न टी स्टार्टिंग का टी देखिए और इसके बीच में बिल्कुल गैप नहीं है जब कि यहाँ पर देखिए कितना गैप है लेकिन यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट पर बिल्कुल गैप नहीं है तो मैंने आपको क्या बोला है एक बार मैं आपको इंस्पेक्टर के भी दिखा जाता हूं यह देखे गए यह दिखाईते रहे इसको बोलते बॉक्स मॉडल है बिएक यह मेरा कंटेन्ट ऐसके पैडिंग अब यह उसका बॉर्डर यह उसकी मार्जिन को यह जो मेरा लीखे थोड़ा यहां से यह जो ए स्टार्ट वाना वाहाँ से मुझे था पाई स्टार्ट होना चीए वीक्रमक क्या करोंगा देखे गए बैडिंग इस परोंगा ठीक है जो भी मैं लिख रहा हूँ वो नहीं और उसका रीजन पते क्या है उसका रीजन यह कि मुझे box model को petting नहीं देना है मुझे पैडिंग देना है तो किसको मुझे input box को देना है समझ रहो तो मैंने लिखा थै पस हम में क्या करना है एक्सेस wrong किया था तो मैं क्या करता है यह जो इनपूट फिल इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे नीचे आता हूँ ठीकेश को मैं एक लिखूंगा क्योंकि एक अलिमेंट है अब भी मुझे पैडिंग मिल गया तो basically आप देखें यहां पर मैं पैडिंग पर नीचे से भी पैडिंग चाहिए ना अब इस तरह किसे बॉटम लिख सकते हैं यह देखा क्या हुआ मुझे पैडिंग मिला लेप्ट साइट से पैडिंग मिला उपर से तो यह होता है पैडिंग और यादर को पैडिंग आप जैसे जैसे इंक्रीस करोगा आपकी इंपूट का साइज भी बढ़ते जाएगा हो या अब सिंप्लि पैडिंग भी लेखोगे ना इसे देखिए और यादर को पैडिंग का पाता है कैसे बॉक पैडिंग होता है सबसे पहले टॉप को दैन राइट जैन बॉटम यह से अगर आपको चार वैल्यू देना है में पहले तो Simple लिख के दिखाता हूं 5 पिक्सल इसको refresh कर दूंगा तो देखे गाएस perfectly 5 पिक्सल 4 तरप से हैं left से भी लगा, top से भी लगा, 4 तरप से लग चुका है तो इस टेके से इस चार तो आफ 5 पिक्सल लिख सकते ते नहीं तो 5 पिक्सल 5 पिक्सल 5 पिक्सल तो basically यह जो मैंने 5 pixels पांच चार बाल लिखा है ना तो देखी क्यों लिखा मैंने यह जो पहली value है यह है मेरा top के लिए यह जो मेरा दुसरा value है यह है मेरा right के लिए यह जो मेरा value है यह है मेरा bottom के लिए और यह है मेरा left के लिए तो यही same margin के लिए भी use होता है तो इसको मैं refresh करूँगा कोई changes नहीं होगा तो आप 5 बार इसे किसे लिखो या तो simply padding को अगर आप एक बार लिखोगे और simply 5 pixel भी लिख जोगे इतमेंस यह आपके 4 गें इतमेंस यह और यह line दोनो equal है ठीक है तो इसको बॉक्स दिखाए देरा आपको input field उपर से देखे चिपक क्या रहा है मुझे उपर से space चाहिए मुझे अंदर space नहीं चाहिए यह जो input field है और यह जो border है मेरा actual device उसके बीच में space चाहिए टॉप से तो मैंने क्या बोला कि आपको margin यूज़ करना पड़ेगा ठीक है border के भार के लिए यह तो border यहां पिर दिखाए देरा है मेरा cursor वो border है उसके बार के लिए आपको margin यूज़ करना पड़ता है अब उसी तरह के सब्सक्राइब लिख सकती हो margin लिख दो आप इस पिक्सल का underless शेप करके refresh करो यह देखा आपने देखा यूज़र ने मुदर ही है लेकिन इसकी बीच डिफरेंस बढ़ी है तो यह होता है पैडिंग यह होता है margin एंड बिलिब में गाईस मैंने पैडिंग और margin के उपर एक डॉम डिटेल वीडियो बना है उसका लिंक में आपको नीचे उपर आइमिन उपर डिस्क्रिप्सर में दे जूँगा तो आपको वह भी एक पर जरूर देख लिए ठीक है लेकिन यह भी मैं अपना best दे रहा हूं अब उसी तरह के से जो में आपको दिखाता गाईस ठीक है अब margin को भी आप उसी तरह के सी उसकर सकते हो आप सिंपली margin वेल्व लेकिस प्रपर्टी अगर आप लीग दो किये 10 फिक्सल इस टॉप बोर्टम आइ मिन राइट बोर्टम यह जो में रिप्रेस्क चाइब लग जागा है इसको मैं रिफ्रेस्स हो गाए देख़े गाईस तॉप से 20 इधर से 20 नीचे से 20 इधर से 10 इधर से 10 इधर से 10 मेरा वाक्स बइसको हैं किया युदा को वांगा युद्व पूरा हो गया है मेरा बॉक्स मॉर्डल और तो बॉक्स Dir लेकिन मैंने स्क्रोल बार लइए इसका मेन काम स्ग्रोल के लिए उले हुई होता है तो देखिए इसकी त्रपर्टी भुर्टी है व्सक्रोल बार प्रॉपर्टी कुछ भी नहीं होता है को बोलते ओवर। यह play और अबर्फ्लो Current चार प्रपर्टी ए इव एक है विजीवल एक है हीडन दुसरा है स्क्रोल एन लास्ट वान इस और डॉप चाहिए तो इसको रीड कर सकते हैं आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं गाइस देखे यह मेरा इंडेक्स अगर आपको बाता है अगर आपको बाता हूं अर बी मैं आपको बताई था कि अगर आपको बाता है इसको मैं यहां पर जाता हूं इसको मैं रिफ्रेस्क कर दता हूं तो अब समझ लो कि अपने एक जमीन खरिदा लेकिन अपने इतना जमिन आपने समझ लोगी यह आपका जमीन है ठीक है और यह आपको जमीन के अंदर वो सारे जिसको लगाना है यह मुलिन रखना है तो ऐसा वो सकता है कि जम मिन की पास प्समान बहुत ज़्यादारी तो इयां पर टा क्या करता है वे कुपल ऑर रख द्याज अगत जमिन चोटा है तो आプ जो महीं समाने उसको एक क्यों से में अगर आप वेबसाइट पर काम कर रहे हो और आपको इससे पहला काम पता क्या हो सकते हैं आप चाहे तो इतना दिखा सकते हैं उसको आप हाइड कर सकते हो तो उसके लिए देखी क्या करना है अब यहाँ पर लिखना है और आपको लिख देना है लिए इतने भी ओवर फ्लो हो रहा है पानी का बोतल जब आप भड़ते हो इक बार पानी फूल हो गया तो बार क्या होता है पानी का तो उससी तरह के से इसको अगर मैं रिफ्रेश करूंगा बोम गाइस देखा आपने क्य तो देखे कैसे एक होता है hidden अगर आप auto लिख दो गया तो देखो क्या होता है और तो का अगर में रिफ्रेश लिखूंगा और तो में देखे बाई डिफॉल्ट वह इससे स्क्रोल बना देगा और तो मतलब कुछ ऐसा करेगा कि जिससे लोगों को पढ़ने में मिल जाए आ अगर पढ़ने में तो आपको ध्यान देना है और तो और चौल में डिफ्रेंस कर यह जो हम रेड करना चाहिए इसको हम सिंप्छिल वर्ट कर पार रहा है लिकिन अगर आप सिंप्री डिखोगे तो आपको नीचे भी और जूम कर देता हूँ आ आपको पता नहीं दीख रह और नीचे horizontal scroll आच चुका है आपको यहाँ पर पाता चल जाए गए देखे गए तो गाइस यह था ओवर्फ्लोव जहां पर आपने देखा कि सबसे पहले इसको मैं वापस डिलीट कर दता हूं गाइस तो पोजिशन क्या होता है समझ रहे हो पोजिशन मतलब आप अगर स्कुल के लाइन पर खड़े हो और मॉर्निंग की SME चल रहे होता है आप क्या करते हो छोटे से बड़ा एक की पीछे खड़े हो जाते हो ना समझ र पर चेक करता है कि सब एक दम प्रॉपर लाइन में खड़े है या नहीं तो यहां पर भी वही पोजिशन है यहां पर आप समझ लो कि आपका यह जो घर है अभी मैं यहां दिखा तो समझ रहे हैं और आपके पास चार बंदे है ठीक है आपको क्या ची एक बंदे को आपको इस कोने में फैक नहीं का है दूसरे बंदे को इस कोने में तीसरे बंदे को इस कोने में तो आप क्या करें कि आपके पास चार बंदे थे आपने चारों को एक एक कोने में रखा है तो आप क्या करें पोजिशन दे रहें उन चारों को कि तुझे इस पोजिशन पे खड़ा ह करता है आपका absolute and relative ठीक है तो देखी क्या होता है मैं एक दीव ले ले लेता हूं और राइट इसको class दे देता हूं गाइस में father हां देखिए आप समझ लोग यह father है इसके अंदर और इसके चार बच्चे ठीक है तो यहां पर मैं लिख देता हूं आप मुझे क्या चाता है कि इसको मैं अपना जमीन मानूंगा इसकी सबसे इन चारों को मैं पोजिशन करूंगा ठीक है तापको एकदम प्रॉपर समझ जाएगा इसको मैं पहले एक बाद कापी कर देता हूं परफेक्ट ठीक है इससे किसे मुझे यहां पर क्लास लगाना पोज लिख जएताओ ठीक है अब मैं यहां पर गज़ा दवफुर पर लिखाए तो इतो अगर मैं नीची लिखनगे कहा है मैं नीची लेह एक है इसको मैं आपड़ दो हुछ भॉपझ इन्धा इतल् मिरलत वे इससों रही शावर यापको अब गर न हमने मार्जन और पर चुका अब को पॉजिशन आपको समथ जाएगा ठीक है तो पॉजिशन देता हूं गैसमें सबसे पहले इसको रिलेटिव ऑल राइट इसको मैंने पोजिशन में नहीं जीता अभी आपको बनना ड़ाउट आ जाएगा फिल आलावी मैं इतना करता हूं इसको मैं background color देता हूं रेट से कैसे प्रफेक्ट इतना मैं इसको background color दिया इसको मैं refresh कर दूँगा सबसे पहले चाइल वान क्लास है इसको मैं अपना फादर बना लिया है घर बना लिया है अब फादर के चार बच्चों को भी हम इस्टायल ले देते हैं ठीक है सो कैसे करना देखें चाइल वान सबसे पहले चाइल वान क्लास है इसको मैं क्या करता हूं इसको मैं width दूँगा let's say 100 pixel का ठीक है height भी दूँगा मैं height कितना दूँग इसको मैं 60 pixel दे देता हूं लेकिन background color देना बहुत जलो रिया background color इसको देता हूं गाइस में green इसको अगर मैं refresh करूंगा ना देखें ग्रें मेरा फर्स्ट वाला चाइल्ड है यह बाकी मेरे तीन चाइल्ड है तो इन तीन के तीन वाले को भी मैं क्या कर देता हूं एक दो तीन पॉपेक्ट इसको मैं child 2 कर देता हूं ठीक है बस color change कर इसको मैं कर देता हूं पिंक और डेखो अब मैंने जैसे लिखा एप मुझे थापा और जूम कर देता हूं ठीक है अभी देखो हमने इसमें position कुछ यूज नहीं किय है यादार को deep जब भी आप इसको को बाइड़ फॉल्ट वह एक की नीचे एक ही आता है साइड में नहीं आता है वर्टिकली एक की नीचे का था ठीक है तो देखेगा इस मुझे क्या चीए कि पोजिसन यूज करना है और मैं चाहता हूँ कि थापा यह जो फर्स्ट वाला अपनी जगे पीर है यह सेकेंड वाला थापा इस कोने पे चला जाए ठीक पर यहां पे चला जाए यह जो लास्ट वाला वह यहां पर आए तो आप क्या करोगा ऐसा कि यह प्रॉपर्ली चारो तरफ चले जाए समझ रहे तो क्या करोगा आप ऐसा तो उसके लिए देखे गाइस क्या करने हम पोजिशन उसकरेंगे और पोजिशन होता है relative and absolute relative मतलब अगर आप तो देखे गाइस सबसे पहले यह relative क्या होता है अगर आप किसी को भी relative लिखते दोगे ना position it means कि जहां पे वो खड़ा है जिस position पे वो है उसी को अपना position मान लेता है नौर्मल पोजिशन को अपना position मान लेता है लेकिन जब अगर आप पोजिशन absolute लिख ले तो it means कि अब वो जो पोजिशन आपने absolute लिख दिया हम इन चारो को लिखने वाले तो वो जिस डिप के अंदर है तो याँ पर देख सकते हैं कि यह जो मेरे 4000 चारो डिप है वो किसके अंडर है इस वाले वो उसका पैरेंट हुग है तो अब यह जो चारो को चारो डिप है न वो इसको अपना relative मानेंगे इसको अपना actual घर मानेंगे आ उसकी हिसाब से आप हुझ जगे जगे पर चले जाए एकाई दिखेंगे तो आप इसको साय कितना भी कुछ भी करो Lindsay रहने वाला है समझार आप इतना समझलों कि आपने एक जमिन खरीता जो मेन अभी आपको दिखाए उसके अंदर आप क्या कर सकते हैं कि कोई भी आपके absolute थे जो भी आपके समानते अब वो उसको अपना घर मानके वहीं पे हूँ सज़ आप उसको कहीं भी सजा सकते सिंपल इतना समझ लिजे ठीक है तो आप एक और समझ लिजे कि यह मैंने जिससे बता यह पूरा उसका parent है यह उसके चाइल्ड है तो parent के पास अधिकार छोड़के यहां पर बाहर नहीं जाएगा वो इसी डिप के कोने में जाएगा क्यों क्योंकि absolute जब हम position देते तो वो जिस parent के अंदर है ना जिस पहला first parent के अंदर उसको अपना घर मान लेता है ठीक है तो देखे अब आपको और क्लियर हो जाएगा तो जब इसको हम position करेंग एपसलूट वो परफेक्ली इस जगे पर आएगा बाहर पर नहीं आएगा वो जो ठड़ वाला इस जगे पर आएगा इधर नीचे वाले पर नहीं आएगा यह लास्ट वाला इहां पर आएगा तो आप समझ दीजे पैरेंट ये चाइड और रेट तो देखे आप क्या करना है मैं आपको बता है आपको पोजिशन रिलेटिव एपसलूट तब यूश्ट करना है जब आपके पास एक जमीन है आप समझ दो कि आपने घर खरीद लिया यह आपका एक कमरे आपके पास बहुत सारे फोटो फ्रेम है तो आप सिंपली कमरे को पोजिशन दे दिजिए रि रिलेटिव ठेक क्योंकि मुझे इसके अंदर इन चारों को फैकना है यह बच्चों को एक एक जैगे पर रखना है देकि मैंने पोजिशन रिलेटिव दिया कुछ असा नहीं पड़ा क्यों क्योंकि ए रिलेटिव मतलब जहां पे हो है उसी कोई अपना मान लेता है जगह त आँचला को इसको जैसी मैंने कापी क्या करूं इंवादो दोन में अपर आ चुक के अपवियाँ पर दिखाता हूं वापर पोजिशन एपसैलूट ईस वाब को कर देता हूं पोजिशन एपसलीट तो वा बैसिकली हो यह रहा है कि जब हम पोजशि से एफसिलूट लिके अ ना इट मीज अब वो प्रॉपर यह मेरा कौन है बैरेन्ट यह कौन है चाइडर यह प्रॉपर पैरेन्ट के कंट्रूल में आ चुका पैरेंट ने क्या बोला यश का थाला ने एक इस्ट्रेट लाईन पर खड़े हो जाओ यह चारो की चारो एक लाइन पर सबसे आगे आपको सिर्फ एक ही दिखाई देगा और एकदम जाड़ा रहा तो क्योंकि बागी सारे छे फूट के और से में तो यहीं पर वही हो रखी एक्ष्वल में चारो की चारो एक ही जेगे पर यह एक मिन्स आपने क्या बोला कि अब मुझे पोजिशन चेंज करना है ठ लग सकते हो और यहाँ आप जैसे आप पोजिशन इस कर गए एक्स्टा चार्ज जो प्रॉपर्टी है वो हम अब इंक्लूड हो चुक है आप चाहता आप सिंप्ली लेफ्ट लिख सकते हो ठीक है दैन आप राइट लिख सकते हो तॉप और बॉर्टम पहला में क्या काना प लेफ्ट और जीरो और इट मिन्स अब वो अपने जीरो पोजिशन पर ही आपको दिखाई नहीं देगा लेकिन सेकेंड वाला मुझे किता चाहिए टॉप राइट में ठीक है देखो मैं यहाँ पर क्या लिख दूँगा गाइस लेफ्ट आई में मैं लिख दूँगा राइ धिर जाहां पर आप उसको रखना रख्स रखते घृःक है उससे तरके से ठरडवाले को अगर आपको इस जगे पर दिखाना है यहां पर ने बॉर्टम लिख दिना है जैसे लिखोगे बूं गास देखा कितना सिंपल था यह होता है पोजिशन रिलेटीब एंड एपस जादू दिखाता हूं in सबको ना मैं वापस बैक नॉर्मल कर दिता हूं पैक टू नॉर्मल वेक्ट नॉर्मल ठेके और ज्यादर जूंकर दिया ठीक है इसको भी मैं हटा देता हूं ठेके आप को इस जादर दिखाता हूं सबसे पहले यहां पर जाते हैं पोजिशन के बाद क्या है जी इंडेक्स ठीक है तो हमने पोजिशन दे चुका है अब मैं आपको इसको यूज करके दिखाता हूं देखिए गई कि मैं यहां पर जाता हूं इसको मैं रिप्रेश् حंट कर देता हूं ठीके सबके साथ एक है लेकिन इतना याद रखना है कि अपर जो लास्ट वाला डिप होता है तो वह सबसे टॉप पे दिखाई देता तो बैसिकल Tas rescued बाहित देखें ल्हें अपर ईपनी से बहुत सरे वेब सारे देखेंगे यहां पर एक डीब के आड़ाइङ कि वह सबसे ज्यादा नोंनने इंडेक्स देदिया और वाजन पूछ त्व้न की बीच में सेंटर तो उससे के से वो डीब हम वो जो इमेज ये उन दोनों डीफ की बीच में दिखाया देता है यहां पर भी सिम ओई दिखें चारो के चारो एक ही पोजिशन पर लिकी मुझे क्या चीकिंड मुझे थार्ड वाला दिखना है ठीक है एमिन श्रीक वाला दिखाना है तो मैं सबसे ज्यादा वो टॉप पर दिखाए देगा यह दिए सबसे फर्स्ट पर कौन है ग्रिन टीक है यह होता है जैट इंडिक जिससे आप क्या कर सकते हूं अगर सौ लोग एक लाइन पर खड़े अगर आपको चीह मुझे जो दस्वे नंबर पर खड़ा वो दिखाए दे लेक अगर आप चाहिए कि आपको फर्स्वा लाइ दिखाए देगा लेकिन अगर आप चाहको जो दस्वे नंबर पर खड़ा हो सबसे पहले दिखाए दे लेकिन आपने दस्वे वाले पोजिशनप करें की बात सकति व्याता है उड्लाइठ की प्रौट परफर्टी करके ठीक है तो देखे गाइस float क्या होता है मैं आपको दिखा तो float बहुत simple है and believe मैं यह देखने के वाद आपको और easy लगेगा ठीक है तो मैं क्या करता है एक menu बना के दिखाता हूं आपको ठीक है तो इन सब को मैं हटा जयता हूं इस देखे से all right ठीक है इसका नाम मैंने header तो basically मैं मैंनू बनाने वाला हूं जहां पर यह जो एक पार्ट होगा आइकन के लिए जैसी यह मेरा मैनू है यह दिखाए दर है यह एक पार्ट है आइकन मेरा आइकन के लिए मेरा जो चैनल का है और यह जो दिखाए दर है इसको मैं कैसे बना सकते देखे गए फ्लोट की मदद से यह मेरा header दे दिया second वाले को मैं class देता हूं इस सिर्गे से लोगो का यह जो मेरा third वाला है ठीक है इसको मैं class देता हूं guys इसको मैं menu नाम से ठीक है इसको गाइस सबसे पहले header पर जाता हूं मैं header को style करता हूं ठीक है so header मेरा class था मैं width देता हूं guys 100% क्योंकि menu का height 100% होता है इसका मैं height देता हूं 80 pixels ठीक है यही इसको डिट्टो में copy कर देता हूं ठीक है लेकिन में को बस width कम करना मुझे मेरे जो लोग है उसके लिए 30% का width ठीक है अगर आप चाहते हो कि वो थापा टेकनीकल एकदम center पर दिखाई दे तो आपको क्या लिख देना है line height इस ते किसा अगर आप लाइन है लिख दोगे कि देखे कैस मुझे center में दिखाई दे रहा है अगर आप चाहते हो कि मुझे एक मतलब अब यह horizontal center में चीज़ी तो मैंने आपको दिखाया तो starting में text align करके आपको लिख देना है center तो यह center में भी आगा ठीक है आपका logo बन गया ठीक है लेकिन पाता प्रॉलम का थी लोगों को यहां पर मैं क्या लिख दिखाई का दूंगा यह देखा का इस क्या होता है वह मैं बिसिकली एक की निचेक आता हम वो तो मुझे यहां पर चाहिए नॉशको कैसे करने देखिया वह एक्स्ट्र एटिक इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाद रहको तो मैंने किया कॉपी यहां पर किया इसको मैंने पेस्ट इसको ही मैं वापस कपी करूंगा गाइस ठीक है इसको मैं यहाँ पर कर देता हूं प्रेस मुझे टेक्स एलाइन सेंटर नीच यह पीकि मुझे सेंटर पर चाहिए भी नहीं हो इसका मैं विट देता हूं 70 तेके क्योंकि और डेडी उदर तो 30 ले चुके तो इसको मैं 70 इस वाले को गईस मैं कर देता हूं इसको अगर मैं रिफ्रेस करूंगा देखा आपने क्या वागाई मुझे एक्चल में वह यहां पर चाहिए था रेट लेकिन वह नीचे आगया तो आप ऐसा में क्या यूज करूं कौन सा से इसकी प्रॉपर्टी उसकरूं कि मेरा यह जो डीव है समझ रहे हो आप वह मुझे एक के बाद जो में एक मिले तो उसी के लिए हम फ्लोट यूज करते हैं तो बिसिकली फ्लोट आपको तब उसका ना जब आप एक आपका एक डीव है उसके इंदे मल्टिपल डीव है अगर आपको लेफ्ट साइड राइट साइड अगर उसको आपको simply float लिखना है तो इस तरह से मैंने float लिखर आपको लिख देना है left ठीक इसको जैसे अगर मैं refresh करूंगा आप देख सकते हो कुछ इस तरह की से दिखाई दे रहा है उसका reason यह कि क्यो मैंने लिखा है ना वह एक के नीचे एक आ रहा है ठीक है तो इसको मैं हटा देता ढ़ा है तो पॉवे लिख मरे यह भी टेखाना है एक Всegang दम त्लिखा चाहिए रहा मेहान लिख दाता हुआ है यह जो यह यूल मैं आत परके दिखाता रहु लेकिन फिलालिप कामैट खंकी ऊनले कामेट्ड आपको यह थैसको मैंश्येस क्या हुआ इस पहला वृत बिख 70 तो इसको पता क्या हूँ इसनी देखा कि यह जो दो डीब है वो एक ही parent के अंदर है जो कि है header एक ही डीब के अंदर है एक ने float यूज किया तो दुसरा वाला सोच रही कुस्तो जोल हो रहा है बई उस तो हो रहा है कि जिसके कारण आप यह लेट से चिपक गिया और यह से 30% भी ले रहे तो यह सोचता है कि second वाला नहीं भई मुए भी स्टाइंग से ही लूगा अपना जगा तो यह भी अपना स्टाइंग से जगा ले रहा है उसके कारण हमें यहां ता कि दिखाई दे रहा है और यह स्पेस इतना खाली तो बिसिकलिय यह जो इसके इकको लें तो यह जो 30 पर संट डेना वह की तुबाण बूम गाल के अपने क्या वह सिम्पल यह मेरा आगिया है वह देखी मेरा लोगそうですね मेरा मैन्य वह स्ब्सक्राट यह मेरा मैंनी कितना सिम्पल है तो मैं मीन्यो करके भी दिखा जैत What is Σे पहले व्लूट के बाद क्या है हमारा css display display बहुत important है यह आपका दिखाता कि आपको आपका जो main आपका जो structure है आपका जो इतने भी font है जो भी text है जो भी deep है उसको दिखाना किस्तिर किसी दिखाना है मतलब दिखाना है भी एनिताप चाहिए तो इसको hide भी कर सकती हूँ तो देखेगा इस कैसा होता है इसको मैंने यहां पर menu को इसको menu हटा देता हूँ मैं ठीक है इसको मैं uncomment कर देता हूँ perfect all right अब इसको अगर मैं एक और बार refresh करूंगा तो देखेगा कुछ इस तरी किसे दिखने वाला है ठीक है अब मुझे क्या चीकि menu को एक के नीच मलब एक यहां पर जाता हूं तो मैंने यूल को सेलेक्ट किया सबसे पहले मैं आपको बादा था अगर आपको स्थाइलिखो गे अपको क्या लिखना है लिखना हुआ इसको अटा देढना है उ哈哈 list अप बार नादी नहीं आती धिश्पलै की तो देखें आपको इतना यह याता था है कि अगर आपको 22 2-2 इस इसे majority यह देखिए sorry guys sorry sorry वह actual में ul में काम नहीं करेगा क्योंकि वह एक list है हमें एक के बाद जो में एक दिखाना किसको list को ul तो अल्रेडी एक हो चुक है ना तो मैं list को select करूंगा और याद रखो LI को मैंने select क्या it means यह तीनों के तीनों को LI को वह लग जाएगा ठीक है तो मैं simply क्या लिखूंगा guys इधर पर तो देखिए guys मुझे क्या लिखिना है यहाँ पर मैं simply लिखूंगा display inline इस तरके से मैंने जैसे inline मतलब एक line में inline एक line में जैसे मैंने लिखा देखिए boom guys एक line में आ गया ठीक है आप मैं आपको दिखाता हूँ keynote block मतलब एक line में लेकिन block wise block मतलब आपको क्या हो गया कि ऐ TIER की line में खड़ा में करना है आपको एक block दिया कि आप इस block पर खड़े हो जाओ अब उस block पर खड़े हो जाओ तो उससे क्या होँगा आपको थोड़ा कन्फॉर्म हो जाएगा कि एक्च्वल में क्या हो रहा है यहां पर तो इसको मैं देता हूँ ब्लैक पॉपफेट यह देखा अपने क्या हो रहा है ब्लॉक में क्या होता कि पूरा का पूरा इजो विट होता है पूरा का पूरा वो मिल जाता है समझे वहीं इससे पहले मैंने क लिखाता है इंलाइन गोड़ें जब ल sushi मेंlier जब लिखा तो जितना उसका इसपेस यह जितना उसको चाहिए श्रप उतना ही space खाता है in line लिखने पर ब्लॉक लिखने पर देखे क्या होता है ब्लॉक लिखने के पूरा का पूरा जगा खा जाता है ठीक हा पूरा पूरा पुरा वित खा लिए लेकिन वहीं अगर आप online block लिखते हो ठीक है तो यह best combination मुझे आपको involves का साइज भी मिलेगा और आपका इनलाइन भी मिल गए दिके उपर और नीचे से आपको पूरा एक एरिया मिल चुका है ठीक है तो यह होता है इनलाइन ब्लॉक और राइट अभी मैंने आपको बता है था मार्जीन अन पैडिंग तो घयास मुझे क्या चीकि लेट टॉप से तो मुझे मिल चुका है डॉप से मुझे मिल चुगा टॉप आंड बॉॉटम से मेख दमॉफेक्ज सेंटर में हूँ सबसे पहले तो मुझे राइट साइड को जाना है ठीक है तो मैं यूँल को क्या करदो कि यहां था थानर है कि इसको क्या करना है margin यूज करना है ठीक है आप margin यूज कीज़े नहीं तो best रहेगा कि आप padding यूज कीज़े तो यह जो border दिखाई देरा है black border उसके अंदर की space आपको मिल जाएगी तो आप क्या कीज़े padding यूज कीज़े इसके लिए आपको क्या लिखना है padding आपको कीज़ा करना है यह जो e दिखाई दे रहा है यह जो h और e यह क्या padding left padding right आपको padding left and right करना तो इसका short property में आपको बता है था जहां पिये पहला होता है टॉप और बॉटम जीरो दूसरा होता है left and right मुझे चीए 10 पिक्सल का ठीक है यह जो जीरो ने बिसिकली टॉप और बॉटम के लिए 10 पिक्सल इस पाप बोथ left and right इसको मैं जैसे रिफ्रेस करूंगा आपका दयान यहां पर होना चीए ठीक है रिफ्रेस के आ बूंगा इस इसे का कितना प्रफरेक्स एक इधर स्बेस है ए की यह होता है गा क्या इस मैनी bestown यह होता है गाइस वह संपल्य गाम आइस कि मैं नवन साथर चुंदा चीन गाएक तो युट सब्सक्राइब हो जा ठाएक ठीके तो यह वोता है इसे कमेन्य बना सकते हो ठेके आगल यह क्या है था हमारा इंला इन ऐ्लाइन व्लोक इसको रिप्रेस्स कर दिता हूं तो तो इस ब्लोट के साथ आप इसके से जो मैंने बनाया अब इसको हलका सा इस्टैल देखे वो क्रेट कर सकते हो एंड लास्ट काईस आब हम देखते कि हमारा लास्ट क्या है करसर आपको अभी तक यहां पर आके आपको यकीन आ चुका होगा कि मैं आपको अब इसको सिखने मिले मैं जितना आपको बाके की पूरे वीडियो सीरीज में सिखने नहीं तो यहां पर देखक्ते हो पैसे को मैं जूप करौह हैं यहां पर אीघ्श स्सकाइब करना होगा ऐसे लिए इस उली इस पेस्त दोत दा कार्ट कि यहां पर ऑप सबस्क्रेंट के आप प्रिफट इसे तरह से तो देखिए आपको क्या लिखने और इसमेल को क्या करना है सब्सक्राइब कर लिखना आजने इस तरह से और यह उतकी वेलियों यह मैं आपको इंलाइन तरा के से बता रहा हूं इससे पहले मैं आपको बार हरा essسم। बता रहा था Eresize वाला NW, N S C, SW, S, W , Text, Weight, Help अपने बहुत बार देखाओगा ये टेक्सट वाला, Weight वाला बहुत बार देखाओगा, बिलिप मी, अब इसको ये Crosshair भे आपको आज देखने मिलगा, देखिए, आपको बस यह code लिखना आप इसको post कीजिए एक बाद समझे बहुत सिंपल है cursor आपका यह property है यह उसकी value है अब उसके अंदर देखे कितने सारी value है इसलिए मैंने लिखाने में directly यहाँ पेस्ट किया अब मैं जैसे refresh कर दूँगा यह देखे आपको पता किस पर द्यांदर नहीं देखे जैसे में auto पे गया इसका cursor का देखे गया आप देख सकते इसका cursor कैसे चेंज रहा है देखा अभी भार क्या यह pointer लेकिन जैसे auto देखे यह आई हो गया crosshair देखे गया plus symbol हो गया ठीक है अब जैसे default पे जा तो by default pointer यह देखे pointer मतलब उंगली point करना यह move देखा आपनी यह move के लिए आ चुका है इरी size के लिए देखे गाई तीक है यह देखे गाई इस नौर्थ इस्ट नौर्थ वेस्ट इस्ट ठिक है दैन नौर्थ ठिक है यह साओध इस्ट साओध वेस्ट यह अब ठीक है यह एक्चल में बता रह पर आई मिला था था ठीक है यह देखे आप अगर आप कोई वेबसाइट पर जाओ कि आपको इसा को पॉइंटर देख रहा है जांपर आपको किसी टेक्स पर जाते ही आपको क्वेशन मार्क या ऐसा देखरा एक मिन्स हुआ उन्होंने करसर यूज किया ठीक है और राइट अल्र गैस फाइनली अप शीएस भी कम्रीट हो चुका है गाइस एंडर यह यह बाता चल चुका होगा कि क्या है और इतना मैं बताना चाहूंगा कि मैंने और लेडी एस्टेमल फाइव एंस तरीक्यों पर भी वीडियो बने अ आपको बहुत मजाने वाला है ठीक है तो आप देख सकते कि मैंने यहां पर ऑनलाइन स्टॉपवाच लागा के रखा है एंड बिलिब में गाइस हम इसको पूरा यह बैक्ग्राउंड से लेके हमारा यह लोगो बनाने तक पूरा इस एक वीडियो में हम देखेंगे वो भी सिर्फ 20 मिनिट्स के अंदर and I really hope कि मैं बेस्ट दे सकूँ अपना and सिर्फ बनाना ही नहीं मेरा मेन मकसद रहेगा आप लोग को समझाना भी कि कैसे यह काम चल रहा है ठीक है आप में से बहुत लोग सोच रहोंगे यह design कैसे आया यह 3D images कैसे आ रहा है यहां पर यह जो bubble type द अगन हो जाता है ठीक है I mean visit करता है all right तो सबसे important बात यह कि इसका source code आपको कैसे मिलगा don't worry guys इसका source code में अपने website thapatechnical.com पे आपको provide करा दूँगा and उसका जो link होगा नीचे comment section and description section पे आपको में provide करा दूँगा and one more thing guys that is अगर आपको यह video थोड़ा सा भी useful थोड़ा सा भ पर दीजे ताकि उनकी help हो जाए and one last thing guys आपको video कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बाताना ठीक है and यह भी comment करना कि next time आपको किसकी उपर देखना है website जैसे कि अभी मैं फिला डॉक्टर्स की उपर मैं बना रहा हूं तो next time teacher, students, you know, engineers या spa की उपर या मालब किसी की उपर भी आ आप लोग ready हो चुके हो, ready तो ऐसे मुझे हो ना लेकिन आप भी ready हो जाए, so देखें guys मैं क्या करता हूं, मैं इसको करता हूं start, so 3, 2, 1 and boom guys, तो all right अभी start हो चुका है guys, इसको मैं stop नहीं करने वाला हूं, ठीक है मेरे पास total 20 minutes है, तो आपको मैं दिखा देता हूं मैरा जो folder structure है guys, मैंने already एक folder बना रखा है, आप अगर देखोगे तो मैंने क्या लिखा 20 minute website, this is it, उसके अंदर एक image नाम का folder है, जिसके अंदर ये एक 3D image है, बस बाकी कुछ निये, logo and जितना भी background वो मैं सब खुच से बकनने वाला हूं, all right guys, इतना हो गया, ठीक है, तो मैंने क्या कि हमेशा की तरह Sublime Text Editor open किया है, and मैं बस उसी folder के अंदर हूं, और कुछ नहीं, तो देखेंगाई, सबसे पहले आपका, क्या होना चीए, index.html, ठीक इस तरके से आपको लिखना index.html perfect, and then यहाँ पे आपको एक folder चीज जो की है CSS, and CSS के अंदर आपको एक file चीए, that is your style.css, all right, this is it guys, इतना हो चुका है, तो सबसे पहले HTML में इस तरके से लिख दिया, ठीक है guys, तो देखें हमें क्या चीज सबसे पहले guys, पहले तो logo बनाना पड़ेगा हमें, ठीक है, तो हम देखतें कि, all right, 1 minute हो गया है, ठीक है guys, यह जो logo दिखाई दे रहा, logo में कैसे बना तो वो आप देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है, सब मैं यूज करने वाला हूँ, Canva and मैं पूरी कोशिस करूँगा, and guys, sorry, आगर मैं थोड़ा फास्ट बोल रहा हूं तो, ठीक है, क्योंकि 20 मिट के अंदर इसको complete करना है, तो मैं simply यहाँ पर इस तरके से logo लिख देता हूँ, यहाँ पर लोगो आज चुका है, I think मैंने साथ लोगो पर क्लिक नहीं किया, I think साथ मैंने लोगो पर क्लिक नहीं किया है, तो all right, इसको मैं काड देता हूँ, मैं यहाँ पर लोगो पर आज चुका हूँ, ठीक है, यहाँ पर लोगो लिखा, already logo दिखा ही दे रहा है, all right guys, त तो थापा मैड केर ओल्राइट इसका जो स्पेस है उसको लेट से कितना दूर 28 नहीं बहुत छोटा दिखाई दे रहा है 42 इस तरीके से मैं यहां पर रख देता हूं इसको मैं ठीक सेंटर पर रखता हूं और इसको ऐसे कर देता हूं अब इग्जैक्ट बनेगा या कैसे बने लुक्स परफेक्ट एंड एक सेकिंड स्पेलिंग में कुछ तो रहांग है मैट केर ओल्राइट नाव अब यह आउसम दिख रहा है इसको मैं थोड़ा सा ऐसे कर देता हूं ठीक है अब यह बहुत मस दिख रहा है थोड़ा सा नीचे है और ओल्राइट ठीक है यह अच्छा इसको कर देता हूं और यहां पर इसको कर देता हूं ठीक है मैंने इसको पेस्ट के अब आप जा दू देखे गाईस ऑल्राइट दो मिनिट हो गया क्योंकि वो डेरेक्ली उसको मैं यूज नहीं कर सकता तो पी एंजी ट्रांस्पेरेंट करके खुस्तों भी होता है ठीक है एक्चुली गाईस मेरे पास फोटो सॉप था लेकिन क्या बता हूं मैं आपको उड़ गया है मेरो तो सब मैं ऑनलाइन के बारों से मुझे खरना पड़ रहा है तो डेक्स्टॉप पे आता हूं ठीक है इस्तर के से सेलेक्ट क्या फावफेक्ट ठीक है सही दिख रहा है इसको मैं एडिट पे क्लिक कर देता हूं ठीक है सो ठीक है यह मेरा पेंट आ गया मैं पहले इसको सेलेक्ट कर लेता हूं इस तरीके से आइधिंग नाव दिस लुक्स पॉफेक्ट क्रॉप कंट्रोल एस पॉफेक्ट ठीक है अब इसको मैं हटा जयता हूं इसको में एक बा आजाए गार मुझे बड़ा साइज नीची सो यह दिस लोग आसम देखो ट्रांस्पेरेंट हुआ बहुत तरीके काइस करने के हजार हो तरीके ठीक है लेकिन में को सबसे इजी लगा यह सो इन फोल्डर पर जाता हूं जल्दी से कॉपी पॉफेक्ट हो गया कॉपी हो गया यह अपने में इमेजेस के अंदर इस तरीके से पेस्ट किया यहां पर इसको मैं लिख देता हूं लोगो ठीक है लोगो.png मेरा काम हो चुका है ठीक है दिस इस इट चाय मिनिट हो गया ठीक है थोड़ा सा जल्दी मुझे करना पड़ेगा है कि नहीं इसको मैं हटा देता हूं make png ट्रांस्परेंट नहीं चाहिए और राइट तो गाइस अब मैं क्या करता हूं यहां पर देखिए सबसे पहले कहां गया मेरा web site और राइट यहां पर देखिए एक दो तीन तीन डीव है कि नहीं अब देखो आप जादू में मलबसे कर देता हूं इसको तो देखो सबसे पहले है हमारा main क्या है है HTML बोलता है कि header लो आपको जो भी MainHeader है header के अंदर 가स्ट में एक div ले लेता हूँ ठीक है आज Div को class में क्या दे देता हूँ इस तरी के लेता हूँ । mainHeader दे देता हूँ यह जो मेरा डिप इसको एक class देता हूँ logo करके ठीक है और यह एक div हो गया अब यहां पर मैं गाइस क्या करा हूँ मुझे मेरा navigation चीज़ तो मैं navbar का use कर रहा हूँ सकति हूँ पांड यहां पर इस्तर के से एंकर टैग यहां पर हैश्टेग यहां पर सिर्फ लिख देता हूँ home करके ठीक है है इसको मैं लेता हूँ copy paste and paste perfect यह home के बदले गास हां मैं क्या लिख देता हूँ services स्टीक है यहां पर मैं लिख देता हूँ about और यह यह एक लास्ट वाला था एक बटन मेंने लेख्या तो उसको भी मैं डिप के अंदर ले लेता हूं इसको क्लास दे देता हूं मैन्यू बटन कुछ भी दे दो यार मैन्यू का बटन ठीक है चलेगा है and यहां पर मैं बटन दे देता हूं इस तरी के से क्या लिखो help line लिखा है मैंने कुछ तो भी हुआ पर help line ओल्राइट इस इसको में एक बार कॉफी फाइल पात करता हूं ओल्राइट 6 मिनिट हो गया यहां पर जाता हूं एंड वोट नहीं पॉफेक्ट इस तरीके से गाइस हमें एकदम पॉफेक्ट दिखाई दे रहा है अब आप में इसका CSS लेकि इसको style दे देता हूं देखो ठीक है style.css पर आच चुका हूं में यहां पर गाइस हमेशा आप कुछ भी स्टाइट करने से पहले आपको मालूम है margin पकड़ा दो 0 पैडिंग पकड़ा दो 0 and box sizing border box कर दो एक सेकंड कुछ गढ़र बढ़ हुआ है ठीक ह नहीं सो रेट कर देता हूं और इसको इधर एड़ भी तो करना पड़ेगा सो लिंक यहां पर CSS folder के अंदर style.css यहां पर जाता हूं और गाइस यह रेट कलर आ रहा है इस मिन्स हमारा perfect CSS file access हो चुका है यह बैगर और ट्रांस्पेरेंट था यह ठीक है perfect इतना हुआ अप मैं यह background को हटा देता हूं this is it guys background मैंने हटा दिया है ठीक है as it is रखता हूं तो अगर आपको याद होगा मैंने एक header लिया था header लिया था अब देखो गाइस अब बहुत लोग क्या गलती करते कि मैं CSS folder के अंदर images के अंदर background में चाके भी नहीं ले सकता क्योंकि मैंने दिया ही नहीं है ठीक है अभी मैं फिलाल background नहीं देता हूं इसको as it is रखता हूं ठीक है header को अभी as it is रखता हूं क्योंकि background मैंने बनाए नही लेकिन background के अंदर एक deep है main header करके ठीक है मैं menu कैसे बना तो देखो कैस और menu बहुत easily बन जाएगा with 100% ठीक है height देता हूं 100 pixel का इस तरीके से guys ठीक है height जो मैंने जब 100 pixel दिया ना तो मैंने already आपको बता है कि guys display flags उसकरो justify content एक बार center कर दो and then align item center तो इस तरीके से आप करोगे तो देखो guys सब line by line में आ गए लेकिन आपको कोने कोने में चाहिए तो instead of justify content center use space between ठीक है यह देखो अपने line पर आगए perfect अब यह जो मेरा man header है ठीक है all right main header के अंदर आपको अगर याद होगा तो मैंने लिया था logo और logo के अंदर है मेरा image so dot logo उसके अंदर है image so guys logo की जो image उसका जो width उसको में कर देता हूँ 250 pixels मैं अंदाजे से दे रहा हूँ अगर हो गया तो ठीक है क्या हो रहा इसका देख लूँ तो मैं ठीक है perfect लेकिन अगर आप देखोगे guys इधर पर बहुत कोने में चिपक गया हूँ so padding left देता हूँ let's say 60 pixels ठीक इस तरीके से 60 pixels दे दिया perfect now it's look good अब यह जो मेरा home वाला पार्ट है बहुत फाल्तु दिख रहा है ठीक है आपको बस जादू दिखा रहा हूँ मैं and then guys आप देखो इतना लिखा ना मैंने यह कैसे चिप की हुए न एक जुस्रे के साथ आपको मालूम है अगर मैं display flagship कर दूंगा तो इसके साथ जादू होने वाला है and justify content space around कर दूंगा and align item center this is it guys इतना मैंने किया perfect अपने time प आपकी वह ऐसा ना दिखे color मुझे वह blue से चाहिए black so black दे देता हूँ ठीक है and then उसका जो text transform है guys उसको कर देता हूँ मैं uppercase इस तरी के से किया perfect हो गया अब यह जो button है ठीक है button बहुत simple है all right ठीक है इस तरी के से यहाँ पर मैं जाता हूँ और button एक सेकंड timing देख लेते कितना अरे guys 10 minute हो गया यार पाता ही नहीं चला इतनी जल्दी 10 minute हो गया ठीक है कोई नहीं guys button पर आपको क्या करना है देखो button भी बहुत simple है ठीक है so button के लिए guys आपको एक काम कीज़े padding दे दीजिए इसको from left and right से so padding देते है 10 pixel का और उपर नीचे से 10 pixel आज जो बाज 45 pixel पकड़ा दो ठीक है size दे दिया color guys triple f white color दे दो and border none कर दो border हमें बिल्कुल नीच ही है ठीक है एक सेकेंड अब इसका जो background color है guys इसका जो background color तो इसका मैं background color ने इसका मैं background image देने वाला हूं and believe मैं guys इसका जो background image थोड़ा सा फालतू है मैंने चेक किया था एक बार ठीक है तो इसका मैं क्या करता है background image का उठा लेता हूं क्योंकि यह color मुझे मालूम ने क्योंकि अगर color आपको डिट्ट्टो दिखाना तो guys उसमें मैं कुछ कर भी नहीं सकता था है कि नहीं तो मैं वापस back to में चलता हूं all right इसको and and यहां पर आता हूं ठीक इस लुक पॉफेक्ट लेकिन मुझे यह चीए पैडिंग लेट साइड से गाइस कितना देदू 60 पिक्चल पकड़ा देता हूं तो लेट से क्या होता है एक सेकंड पैडिंग मत दो गाइस पैडिंग मत देना ठीक है पैडिंग इस दी वर्स डिसीजन एक काम कोरे मेनु बटन है ना मेनु बटन को पैडिंग मत अंदर की चीजों को बढ़ा है ना में अंदर नहीं हमें तो बाहर से ग्याप चीए मेनु बटन एक काम को पैडिंग भी नहीं मार्जिन राइट का है भई राइट दे दो 60 पिक्सल का एंड 60 पिक्सल परफेक्ट इट लुक्स ऑसम कैस इट लुक्स ऑसम बारा मिनेट हो चुका है ठीक है एंड देन गैस आप में क्या करता हूं मुझे चाहिए मेरा और राइट तो कैनवा पर जाता हूं गाइस में ठीक है यहां पर जल्दी से गाइस में एक और डिजाइन क्रेट कर लेता हूं वह यह कि यहां पर गाइस दे देता हूं बारासो बाइस सासो पच्चास एंड इस इस इट इतना हुआ एक एंप्टी रखने वाला मुझे वह जो मेरा बैग्राउंड वह चीए बाकि मुझे कुछ नीचे सो इस पर जाता हूं जल्दी आजा यहां पर गया ठीक है इस तरह के से गाइस इसको मैं यूज करता हूं और इसका जो कलर है तोटली आप क्यों पर रहे गाइस जितना आ 370 और यह कितना जा रहा है 2320 आज चलेगा काईस इतना बहुत है कोई प्रॉब्लम नहीं ठीक है इसको हटा जेता हूं पहले तो ठीक है और यहां पर यह जो दिखाई दे रहा गाईस यह आई थिंग उन्हों ने यह यूज किया है इसका भी कम कर देते है इस तरह किसा अठ चिपका वाय दिख रहा है और इतना ठीक है गाईस आँ ना इस लुक्स ऑसम ठीक है इसको बढ़ा करके ऐसे कर देते हैं और गैसी बहुत सही दिख रहा है इतना इतिंग बहुत है यह ठीक है इससे ज़्यादा क्यूंकि जल्दी से इसको करना है तो इसको मैं डिकर लिया चुछ इजबरता है यह डाउनलोड हो जाता है कितना टाइम हो गया 14 मिनिट हो गये ठीक है कोई नहीं अपना ट्राइ कर रहे सो इन फॉल्डर इसको मैं जल्दी सब्सक्राइब कर लेता हूं और इमेजस नहीं इसके अंदर 20-minute इमेजस एंड़ इसको मैं पेस्ट करता हू आँगा नाम देता हूंगा इस बीजी हाँ बीजी डॉट पी एंजी दे दिया मैंने ठीक है यहां पर आया इस जगे पर आता हूं और एक काम करता हूं कास मैंने यहां पर इस जगे पर Google font Google font use करता हूँ एक simple font है जिसका नाम है Josephine पाता नहीं मुझे बहुत पसंद आगया तो इसी को ही use करते हैं मैं चाहता हूँ कि यह जो है यह हर जगे यही use हो ठीक है हर जगे यह use हो तो आपको मालूम है कि हमेशा head tag के अंदर देना चाहिए और इसका जो यह font है अगर यह हर जगे चाहिए तो direct आपका यह universal operator है वहाँ पर पकड़ा दो ओर्राइट पॉफेक्ट control है save करते हैं एक बड़ यहाँ पर इसको अटा देता हूँ यहाँ पर जाता हूँ और रिफ्रेस करता हूँ and perfect now it looks awesome so guys अब यह जो मेरा background image था जो नहीं था वो मैं background image दिखाता हूँ ठीक है so यहाँ पर मैं जाता हूँ अब देखो dot dot इस तरह की से मैं बाहर आया images के अंदर मैंने just क्या दिया था bg.png ठीक है this is it इतना simple और यहाँ पर जाता हूँ and perfect इतना मस दिखाई दे रहा है अभी मैं क्या करता हूँ guys इसका जो background repeat को no repeat कर देता हूँ and जो background का size उसको मैं कर देता हूँ 100% by 100% ठीक है now it looks awesome ठीक है बहुत है इतना भी बहुत है अब guys मैं क्या करता हूँ कि वो images रख देता हूँ तो देखिए उसके अंदर ठीक है header के अंदर ही रहता हूँ stop watch I don't think guys अब 5 minute में कितना होगा ठीक है कोई बात नहीं guys इसको अभी मैं क्या करता हूँ यहाँ पर एक main tag ले लेता हूँ ठीक है main tag जो है मेरा ठीक है उसके अंदर basically 2 section है एक section हो गया यह एक और section ले लेता हूँ इस तरीके से ठीक है इसको मैं guys नाम दे देता हूँ left section करके and then इसको जो है guys में class दे देता हूँ right section करके right section perfect इसकी अंदर guys मैं क्या करने वाला हूँ कि एक में लेता हूँ paragraph tag ठीक है paragraph tag के अंदर यही मैं ले रहा हूँ simple सा इसको paragraph नहीं इसको h2 के अंदर रखता हूँ बहुत simple है यह h2 के अंदर इस वाले को h1 के अंदर पकड़ा देता हूँ और यह cut cut जा भई we are the doctors we are the best doctors नहीं हुआ एक second यह नीचे वाला copy क्यों हो रहा है इस तरीके से रख दिया ठीक है इसके नीचे जो paragraph है उसके अंदर यह जो मैंने लिखा we are here to help you 24-7 ठीक उसके अंदर भी एक button है यहां पर क्या लिखा गाइस इसको मैं एक second यह नहीं इसको मुझे क्या चीए spec और यह जो भी लिखा है यहां पर यहां पर चिपका देता हूँ इसका काम इतना ही था ठीक है यहां पर मैं क्या करता हूँ कि एक figure tag ले लेता हूँ इसके अंदर मैं image लेता हूँ और यह जो image है मेरा अब guess कर चूए हो कि image कौन सा है मेरा आप यहां पर देख सकते हो mainbg.png ठीक है so main basically images के अंदर mainbg.png इस तरीके से बनाया control s save और guys यह मेरा actual page है and boom guys इतना आ चुका है alright guys 15 minute बाकी है तो देखो guys मैं क्या करता हूँ जो मेरा यह main section है ठीक है यहां पर मैं जाता हूँ so main के अंदर ditto guys मुझे पता है क्या करना है यह जो मैंने main header को दिया था इसको मैं करता हूँ copy क्योंकि मुझे उन दोनों item को side by side में दिखाना है and मुझे यह height नीच ही है बस इतना करना है and perfect now it looks awesome ठीक है इतना मस दिखाई दे रहा है अब इतना हो गया guys आप मैं main के अंदर जाता हूँ इसके अंदर यह जो मेरा left section है guys उसको मैं use कर लेता हूँ ठीक है and जो यह left section है तो obviously class है तो इस्तिर किसे class लेना पड़ेगा मुझे एक काम करते हैं main को अभी left को रहने देते है main के अंदर जाता हूँ and then right जो section है image उसको complete कर लेता है and I think I said अब यह नहीं उपाएगा एक minute बाकी है तो कोई नहीं इसको मैं continue करता है let's say कब तक होता है so guys right section को मैं दे देता हूँ मुझे खाली क्या चीह है कि वो padding नहीं margin padding right ले लेते है 50 pixel का तो guys इतना हो गया है ठीक है अब भी मैं क्या करता हूँ जल्दी से यहां जाता हूँ refresh करता हूँ all right now it looks awesome अब यहां पर मैं इसको एकाम करता हूँ 70 कर देता हूँ main से all right अब यह अच्छा दिखाई दे रहा है बस मुझे करना है तो क्या इसको access करना है ठीक है इसको perfectly यहां पर लेकिया आना है इसको मैं पैडिंग लेट देता हूँ लेट से कितना दूँ इसको मैं पैडिंग लेट देता हूँ 100 पिक्सल का पैडिंग लेट देता हूँ ठीक है सो control s save and इसको मैं refresh कर देता हूँ पॉफेक्ट इतना हो चुक है इंड stopwatch देखू सिर्फ 10 सेगंड बाकी अब साइद नहीं हो पाएगा लेकिन कोई नहीं इसको जितना जल्दी उसे कि उतना मैं complete करने की कोशिस करता हूँ सो अभी क्या करता हूँ कि यह जो मेरा left section है ठीक है इसको मैंने किया copy इसके अंदर जो मेरा यह h2 है इसको जो मेरा font size है मैंने 20 pixel किया है उसको 20 pixel दे देता हूँ टेक्स जो इसका transform है capitalize मदलब सबका जो पहला letter होगा वो होगा आपका capital and then इसका जो font weight है font weight कर देता हूँ lighter पर कर देता हूँ उसका color गाइस में 24 24 24 हलका सा आप कह सकते हूँ कि black से थोड़ा सा कम होता है and then guys जो मैं margin top देने वाल उसका region क्योंकि वो अभी भी उपर है तो मुझे थोड़ा नीचे चीए सो 150 पिक्सल का margin top देता हूँ अब देखो गाइस नीचे आगया ठीक है अभी यह ज्यादा नीचे लग रहा बट डोंट वरी सो अभी लेट सेक्शन के अंदर जो मेरा h1 है एक second time देख लेते है all right guys एक 20 minute हो गया है तो कोई नीच बट मैं जल से जल इसको complete करता हूँ इसको guys मैं font size दे देता हूँ 5-5 pixel का ठीक है font size दे इसका भी text transform कर देता हूँ मैं text transform कर देता हूँ guys capitalize इसका भी ठीक है and then इसका जो font का weight होगा वह होगा 700 only and then guys इसका line height कर देता हूँ line height की जौत नहीं पड़ेगी guys हमें line height की जौत नहीं है और सिर्फ margin में दे रहा हूँ 12px क्योंकि मुझे top and bottom से चीए आज बाज़े से कुछ नहीं चीए so यहाँ पर जाता हूँ and it looks awesome ठीक है लेकिन आप देखो कि हमें margin मिला नहीं है सिफ टॉप नहीं लिखना है margin लिखना है and perfect ठीक हमें इतना सा gap मिल चुक है अब यह जो we are here जो भी हमने लिखा यह paragraph उसको भी मुझे थोड़ा से देना पड़ेगा style ठीक है यहाँ पर मैं जाता हूँ paragraph के अंदर इसको मैं खाली दे देता हूँ का इस margin bottom क्योंकि मुझे ज्यादा कुछ चाहिए नहीं इसके साथ तो 20px पकड़ा देता हूँ अब एक चीज़ देखो कि कैसी ज्यादा ही नीचे आगया है यह यह अपना जो है 150 के बतले अगर हम 100 ले ले और रहे लुक्स बेटर एंड यह जो मेरा margin है इसको कैस में 15 कर देता हूँ क्योंकि हाँ ठीक है यह ज्यादा अच्छा दिखाई देर इतना हुआ अब यह जो make an appointment लिखे ना गाइस यह देखो बहुत सिंपल है यह आपको मालू मैंने उपर बटन दिया था तो इसके अंदर जो बटन है इसको में ठीक यही बटन देने वाला हूँ इसको मैं करता हूँ copy ठीक है यहाँ पर चिपका देता हूँ बस मुझे यह चीक ही इसका जो padding उपर और नीचे से वह गाइस इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके पंदरा कर देता हूँ और बाकी almost सब सेम होगा all right गाइस तो आप देखो गाइस यहाँ बाइस मिनिट ठीक है तो आप देख सकते हो यहाँ पर ऐसा है and we have completed our task and this is it गाइस आपको कैसा लागा मुझे बताओ ठीक है इ and I really hope आपको बहुत ज्यादा मजा है इस वीडियो को देखने में ठीक है गाइस मैं एक चीज़ बूल गया तो यह कि कॉंटक पर तो उसके लिए कुछ नहीं करना गाइस उसके लिए बहुत सिंपल है आपको मालूम है जो मैंने add the rate दे रखा है इसको आप हटा दो ठीक है ब मत लिखो अगर आप सिर्फ हैस्टाइग लिख दो ठीक है इस इस इट गाइस अगर इसको मैं आप रिफ्रेस्ट कर देता हूं तो पॉफेक्ट एंड कॉंटक पर क्लिक करऊंगो तो आप देख सेकते हो कि मेरे वेबसाइट पर जा चुका है तो वैसे ही जो मैंने कॉंटक अगर इस इस वीडियो के इतना ही एंड रियल युब आपको बहुत मजाया होगा आज हमने इस वीडियो में कम्प्लीटेश्टेमल देखा दन कंप्लीटि सी एससे देखा एंड विश में आपको एक वेबसाइट बना के वी दिखा दाइस मैं ऐसे आसे और शुम वीडियो अगर आपको वीडियो बहुत पसंद है और अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ को तो बेपिक रोके नीचे कमेंट कीजिए मैं पी जरूर है करूंगो सो तिल दन गाइस थैंक यू सो मच टेक केर